स्वागत है आपका आपके यूट्यूब चैनल EXAM.91 पे। तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि 12 बजे से हमारा जो है हॉस्टल वार्डन का प्रैक्टिस सेट लाइव होता है। तो हम लोग देखिए 12 बज चुका है और हम लोग अपना हॉस्टल वार्डन का प्रैक्टिस सेट लेके आपके सामने हाजिर हो गए हैं। तो दोस्तों फिर अब हम लोग जो है यहाँ पे अपनी क्लास को आगे बढ़ाएंगे और जो भी लोग भाई जुड़ चुके हों एक बार को ज़रा मैसेज डाल दीजिए और हो सके तो इस जो क्लास है इसको शेयर भी कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ। तो हमारे जो और भी दोस्त भाई लोग होंगे वो सारे के सारे यहाँ पे एक साथ जुड़ जाएंगे, तो अच्छा कंपटीशन होगा, हेल्दी कंपटीशन होगा और साथ में आप लोग भी उस मतलब एक होता है ना कि आप लोग भी उसके साथ में लगे रहोगे। तो एक मज़ा आता है जब आपके साथ में आपके जानने वाले दोस्त लोग जो होते हैं आपके साथ कंपटीशन करते हैं, कभी कोई आगे तो कभी कोई पीछे, इस तरीके से तो कंपटीशन में मज़ा आता है। चलो यहाँ पे अन्नी, सौरभ, मयंक, नवेदिता और पुष्कर, इतने लोग सभी लोग यहाँ पे उपस्थित हो चुके हैं। इन लोगों के मैसेज भी पड़े हुए हैं। चलो तो फिर अब बाकी के जो लोग बचे हुए हैं इनसे भी सभी से रिक्वेस्ट है कि आप सभी लोग भी धीरे धीरे करके आ जाइए। चलो दोस्तों तो फिर क्लास को स्टार्ट करें। जल्दी से भाई मैसेज में बताइए कि क्या क्या क्लास को स्टार्ट किया जाए। चलो भाई जल्दी से बताओ कि क्या क्लास को स्टार्ट किया जाए। चलो ठीक है, तो फिर अब यहाँ पे पहला क्वेश्चन देखेंगे और पहला क्वेश्चन लिखा हुआ है कि किसी फर्म की समस्त अस्तियों तथा देयताओं का लेखा होता है बैंक लेआउट, बिल फाइल, तुलना पत्र या भुगतान देय। चलो भाई एक नंबर में क्या आंसर सही हो जाएगा, किसमें होता है? ठीक है, देखो ये जो यहाँ पे आपको तुलना पत्र लिखा है, ये जो तुलना पत्र होता है इसी के अंतर्गत यानी कि जो बैलेंस शीट होती है, बैलेंस शीट में किसी भी फर्म की समस्त अस्तियों यानी कि assets and liabilities of any firm is a recorded of, कहाँ होती हैं? इन बैलेंस शीट। ठीक है, चलो क्वेश्चन नंबर दो देखो, क्वेश्चन नंबर दो में क्या हो जाएगा? अरे भैया राम राम आचार्य जी, ये कौन है भाई? बहुत दिनों बाद ये शब्द मैंने सुना है, क्योंकि जब मैं खुद पढ़ता था आ, मुझे याद है कि जब मैं पढ़ता था क्या नाम सरस्वती ज्ञान मंदिर में, तो वहाँ पे ये चीज़ें मुझे काफ़ी कुछ टीचर्स को आचार्य जी बोलना पड़ता था और जो कह सकते हैं कि ये सारे शब्द वहाँ के हैं। तो अब आज के समय में ये सारे शब्द तो टीचर जी जो है मैम हो गई हैं और इस तरीके से सारी चीज़ें हो गई हैं, तो वो अब समझ में नहीं आता कि ये शब्द यूज ही नहीं किए जाते हैं। चलो तो भारत का अंतिम शक्तिशाली मुगल शासक किसे माना जाता है? अकबर, शाहजहां, अकबर द्वितीय या औरंगजेब को? तो कौन था? औरंगजेब, क्योंकि औरंगजेब जो है जब आ, मारा गया था उसके बाद में जो है मुगल साम्राज्य जो है वहां पे खत्म हो गया था।
चलो तो यहाँ पे आपका औरंगजेब बिल्कुल सही हो जाएगा, औरंगजेब वाले लोग बिल्कुल। क्वेश्चन नंबर तीन, निम्नलिखित में से हड़प्पा सभ्यता के किस पुरा स्थल में जेडाइट पत्थर पाया जाता है? यार मेरी मेज से, मेरे टेबल से जब चीज़ें गायब हो जाती हैं ना तो बड़ा ख़राब लगता है, समझ में नहीं आता कि कहाँ चली गई कहाँ नहीं चली गई। और ये सब चीज़ें गायब तभी होती हैं जब यहाँ पे साफ़ सफाई की जाती है, तब वो इधर की उधर हो जाती हैं तो बड़ा डिस्टर्ब हो जाता है, उसमें चीज़ें मुझे डिस्टर्ब बहुत ज़्यादा हो जाता है। चलो तो यहाँ पे भाई आपके सामने जो क्वेश्चन है वो क्या हो जाएगा? चलो तो यहाँ पे थ्री में सी बताया जा रहा है, तो थ्री में सी यानी कि किस पुरास्थल जेडाइट पत्थर पाया गया था? बिल्कुल जो दाओजली हेडिंग था, तो यहाँ पे जो है जेडाइल पत्थर पाया गया था। चलो भाई चार नंबर देखो, यहाँ पे चार नंबर में क्या हो जाएगा? चार नंबर में लिखा हुआ है कि कम से कम वर्ष की अवधि के दौरान किसी स्थान के मौसम की अवस्थाओं तथा विविधताओं की औसत परिस्थिति कहाँ की जलवायु कहलाती है? 25 वर्ष की, 30 वर्ष की, 10 वर्ष की या 20 वर्ष की? चलो भाई चार नंबर में जल्दी से बताओ। चलो चार नंबर में क्या आंसर सही हो जाएगा दोस्तों? चलो चार नंबर में बिल्कुल भैया 30 साल हो जाएगा। हाँ बिल्कुल 30 साल हो जाएगा। और 30 साल की जो अवधि होती है उसी में वहां की जो कह सकते हैं कि उस दौरान, उस अवधि के दौरान कि जो भी स्थान होता है वहां की मौसम की अवस्थाओं और विविधताओं के औसत परिस्थिति को वहां की जलवायु कह दिया जाता है। ठीक है, चलो पांच नंबर देखो, who is known as the father of geology, भूगर्भ शास्त्र के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? James Hutton, Art Smith, Alfred Wegener या जॉन बॉटलर। चलो भाई पांच नंबर में बताओ ज्योग्राफी का पिता किसको कहा जाता है? चलो जेम्स बॉटन को बताया जा रहा है। अच्छा जेम्स हॉटन कह रहे हैं, मुझे बॉटन लगा, चलो कोई नहीं, बिल्कुल भैया पहला जेम्स हॉटन जो है बिल्कुल सही हो जाएगा। चलो फिर यहाँ पे लिखा हुआ है कि which article deals with the power of parliament to amendment the constitution and the procedure therefore, कौन सा अनुच्छेद संविधान में संशोधन करने के लिए संसद की शक्ति तथा इसके लिए प्रक्रिया से संबंधित है? चलो भाई बताओ जल्दी से, कौन सा अनुच्छेद संविधान में संशोधन करने के लिए होता है? छह नंबर में, छह नंबर का भाई जल्दी से सभी लोग आंसर देंगे। बिल्कुल भैया, और आप लोग बहुत अच्छे से आंसर दे रहे हैं, देख के अच्छा लग रहा है कि आप सभी लोग जो है आंसर्स दे रहे हैं। चलो छः में ए बताया जा रहा है, बिल्कुल अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ हो जाएगा। ठीक है, कौन सा हो जाएगा? अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ। और ये किस भाग में दिया है, इसका भाग भी बताना है, ये भाग कौन सा है इसका?
भाग कौन सा है, किस भाग के अंतर्गत जो है ये आपको अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ दे रखा है, तो भाग कौन सा हो जाएगा? भाग बीस, संविधान संशोधन भाग बीस। चलो सात नंबर देखो, यहाँ पे उस विकल्प की पहचान करें जो प्री जो प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं का वर्णन नहीं करता है। शुक्राणु, नील हरित शैवाल, कवक द्रव्य या सूक्ष्म जीव यानी कि प्लूरोन्यूमोनियास्म, प्लोरोन्यूमोनियास्म सूक्ष्म जीव। चलो सात नंबर में क्या सही हो जाएगा? जो प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं का वर्णन नहीं करता तो वो शुक्राणु होते हैं, यानी कि स्पर्म होता है। ठीक है, बिल्कुल आगे बढ़ेंगे। जिप्सम का रासायनिक सूत्र बताना है यहाँ पे कि जिप्सम का रासायनिक सूत्र क्या हो जाता है। C A S O four, C A S O four two S two O, C A S O four S two O या सी ए एस ओ फोर फिर ब्रैकेट के अंदर हाफ एस टू ओ। चलो भाई जल्दी से बताओ, हाफ का तो खैर नहीं होता है, ये तो अच्छे अच्छा बच्चा जो भी जो सब पहला बार भी बैठा पेपर दे रहा होगा वो भी बता देगा कि हाफ नहीं होगा, अगर उसने टेंथ में भी अगर सही से पढ़ा होगा तो। चलो यहाँ पे जो लिखा हुआ है आठ नंबर में किसका रासायनिक सूत्र किसका पूछा गया है? जिप्सम का। जिप्सम का रासायनिक सूत्र होता है C A S O four two S two O, C A S O four two S two O, बिल्कुल यहाँ पे ये इसका रासायनिक सूत्र का नाम हो जाएगा। चलो फिर which of the following folk dance is primarily perform in the Indian state of Bihar, निम्नलिखित में से कौन सा लोक नृत्य मुख्य रूप से भारतीय राज्य बिहार का है? घूमर, विदेशिया, कालबेलिया और कुम्मट्टी। चलो भाई जल्दी से आंसर देंगे। नौ नंबर में क्या सही हो जाएगा? <coughs> सॉरी, नौ का दो बिल्कुल सही हो जाएगा विदेशिया, क्योंकि घूमर, घूमर कहाँ का लोक नृत्य है दोस्तों? घूमर राजस्थान का, कालबेलिया राजस्थान का, और कुम्मटी, ये कुम्मटी क्या हो जाएगा? इसके बारे में तो खैर मुझे नहीं यार याद है, ना ही मैंने पढ़ा हुआ है कि कुम्मटी क्या है। किसी को अगर पता हो तो एक बार कमेंट जरूर कीजिएगा। चलो भाई दस नंबर देखो क्या लिखा हुआ, वांगला त्योहार निम्नलिखित में से किन जनजाति के द्वारा मनाया जाता है? गारो, भूटिया, थारू या भील। हाँ दस में देखो राजस्थान का घूमर बिल्कुल सही है। और एक बार दोस्तों भाई सभी लोग जरा वीडियो को लाइक कीजिए, अभी तक पंद्रह लाइक नहीं करवाए हैं आप लोगों ने, जल्दी से भाई पंद्रह लाइक कराइए। चलो यहाँ पे गारो जनजाति के द्वारा जो है ये वांगला त्योहार मनाया जाता है। चलो फिर यहाँ पे देखो आईसीटी यानी कि कंप्यूटर के नॉलेज के बारे में हम लोग बात करेंगे और इकतीस नंबर से हम लोग कंप्यूटर नॉलेज देखेंगे। अच्छा मेघालय का होता है, अच्छा भाई चलो हो सकता है, क्योंकि मुझे तो आइडिया है नहीं, क्योंकि मैंने तो अभी तक इसके बारे में पढ़ा नहीं था कहीं पे। चलो कोई नहीं, इकतीस नंबर देखो आ, क्या लिखा हुआ है, who has developed the automatically program tools, यानी कि एपीटी ऑटोमेटिकली प्रोग्राम टूल्स का विकास किसने किया था? चलो भाई इकतीस नंबर में बताएंगे, जोनाथन फ्लेचर, गैरी किल्डर किल्डल और रॉल्फ एच बेयर या डगलस टी रॉस। बिल्कुल भैया प्रणाम बिमल जी, बिल्कुल स्वागत है दोस्त।
और दोस्तों 18 लोग लाइव हो, एक बार सभी लोग मिलके भाई जरा वीडियो को लाइक कर दें, सभी लोग जरा लाइक कर दो, तो ये 13 जो हो रखे हैं ये आराम से 15 से 18 हो जाएगा। जल्दी से भाई एक बार सभी लोग मिलके लाइक कीजिए। चलो तो यहाँ पे डगलस टी रॉस बिल्कुल सही हो जाएगा, डगलस टी रॉस सही हो जाएगा। चलो भाई जरा पेन का साइज बड़ा कर लें क्योंकि काफी पतला चल रहा है। चलो 32 नंबर देखो, यहाँ पे एटीएम की फुल फॉर्म पूछी जा रही है, तो एटीएम की फुल फॉर्म देखिए यहाँ पे क्या हो, हो जाएगा। बिल्कुल भैया I am, आपका नाम नहीं समझ में आ रहा है क्या है, जो भी है दोस्त आप बिल्कुल आप ही आचार्य जी वाले हैं, बिल्कुल दोस्त, दोस्त स्वागत है आपका। आप भी मुझे फर्स्ट टाइम दिखाई दे रहे हैं चैनल पे, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा क्योंकि हम लोग डेली के डेली इसी तरीके से आपके लिए क्लास लेके आ रहे हैं। ठीक है, चलो तो एटीएम का फुल फॉर्म क्या हो जाएगा? एटीएम की full form automated teller machine हो जाता है। यहाँ पे तीसरा ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अरे कसम से इतना मोटा पेन हो गया, चलो कोई नहीं। 33 number, in the context of remote sensing technology what does L I D A R stand for? Remote sensing technology के संदर्भ में एल I D A R का पूर्ण रूप क्या होता है? चलो भाई 33 नंबर में जल्दी से आंसर बताओ कि इसकी फुल फॉर्म क्या हो जाती है। Light dimension and reflection, light direction and revolving, light detection and ranging, light detection and refraction. चलो भाई जल्दी से आंसर देंगे। और आपको संधियों का क्लास जो है वो 1 बजे मिल जाएगा, ठीक है। संधियों की जो क्लास है वो आपको 1 बजे से मिल जाएगी, तो आप संधियों की क्लास के लिए 1 बजे जब आप लोग इस क्लास से फ्री हो जाएं तो संधियों की क्लास को जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि हमारी जो क्षेत्रीय भाषा का जो हिंदी लोग जिन लोगों ने चूज कर रखा है उनको उसमें संधि, विलोम, पर्यायवाची और वाक्यांश के लिए एक शब्द और समास, अनुप्रा सॉरी अलंकार और चौपाई छंद, ये सारी चीजें उनको देखने को मिल जाएंगी। तो इसलिए आप बिल्कुल भी मत चूकिएगा, उस संधि के वीडियो को पूरा देख लीजिएगा, आपकी लगभग संधियां क्लियर हो जाएंगी। चलो यहाँ पे बिल्कुल तीसरा भाई ऑप्शन सही हो जाएगा, लाइट डेफिनेशन एंड रेंजिंग जो लिखा हुआ है। चलो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल को भी कहा जाता है, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल जो होता है इसको क्या कहा जाता है? चलो डॉक्यूमेंट, टेबल या स्प्रेडशीट या लेबल। सरल क्वेश्चन हो गया भाई आपके लिए, सरल क्वेश्चन हो गया ना ये आपके लिए। बिल्कुल भैया सरल इसलिए हो जाएगा क्योंकि आपको बहुत अच्छे से पता है कि जो हमारा माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल होता है उसको क्या कहते हैं, तो उसको स्प्रेडशीट कहते हैं। बहुत अच्छा। चलो 35 नंबर, डोमेन नामों में AU अभिव्यक्ति का अर्थ होता है। जो डोमेन नेम होते हैं जैसे डॉट कॉम हो गया, डॉट ई डी यू होता है, डॉट ओ आर जी होता है, तो उसी में एक जो है डोमेन नेम होता है डॉट ए यू. तो ए यू का मतलब क्या होता है? एंटीगुआ, अफ्रीकन संघ, ऑस्ट्रेलिया या ऑस्ट्रिया, ऑस्ट्रिया। चलो भाई 35 नंबर में जल्दी से बताओ, 35 नंबर में आप जल्दी से बताएंगे कि यहां पे आपका इसका अर्थ क्या हो जाएगा।
चलो तो यहाँ पे आपका अर्थ क्या हो जाएगा, देखो यहाँ पे जो ए यू लिखा हुआ है इसका मतलब तो ऑस्ट्रेलिया होता है, जैसे I N लिखा हो तो इसका मतलब क्या होता है, इंडिया, ठीक है। अगर आपका डॉट यूएस लिखा हो तो इसका मतलब क्या होता है, अमेरिका, यूनाइटेड स्टेट। यूएस के बाद में आता है डॉट बी आर, इसका मतलब ब्राजील होता है। फिर बी आर के बाद में आपको एक चीज़ और आती है डॉट ए यू, ए यू के लिए आपको पता चल गया तो इसको आप लिखने की यहाँ जरूरत नहीं है, ठीक है। सी ए होता है, सी ए का मतलब भैया क्या हो जाता है, कनाडा हो जाता है, बाकी के यहाँ लिख देता हूँ। फिर डॉट एफ आर होता है, एफ आर का मतलब दोस्तों क्या हो जाता है, फ्रांस हो जाता है। फिर उसके अलावा लास्ट में डॉट जे ओ हो जाता है, क्या हो जाता है, जे ओ, और जे ओ को क्या कहते हैं, जॉर्डन कहते हैं, ठीक है। तो आपको कुछ नाम इसी तरीके से हमेशा देखने को मिल जाएंगे आपके सामने, जो बहुत ही चर्चित हमेशा जो इस्तेमाल में मतलब चर्चा में रहने वाले जो डोमेन नेम है, मैंने उनके बारे में आपको लिख दिया है और ये पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल से मिल जाएगी, तो आप वहां से इसको ले लीजिएगा। चलो 36 नंबर देखो क्या हो जाएगा। In an optical fibre the signal is transmitted, प्रकाशिक यानी कि ऑप्टिकल फाइबर में सिग्नल कैसे प्रेषित होते हैं, सीधी रेखा में, घुमावदार में, संपूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण या अपवर्तन के कारण। चलो भाई जल्दी से यहां पे आंसर देंगे कि किसके कारण ये होता है। चलो भाई जल्दी से आंसर देंगे यहां पे। हाँ बिल्कुल, ये बात मैं बहुत बार पढ़ा चुका हूं कि जो प्रकाशिक ऑप्टिकल फाइबर जो सिग्नल में प्रकाशित होता है उसी को संपूर्ण आंतरिक परावर्तन, यानी कि संपूर्ण आंतरिक परावर्तन का मतलब क्या हो गया, टोटल रिफ्लेक्शन। एक सेकंड दीजिएगा मुझे यार, यहाँ पे तो मुझे कई चीजें जो हैं, चलो खैर कोई दिक्कत नहीं है। हाँ तो क्या हो जाता है, आगे बढ़ते हैं। <clears throat> चलो सैंतीस नंबर देखो क्या हो जाएगा। <clears throat> व्यंजक जो कि सामान्यतः वेब पतों में पाया जाता है उसमें पी का उपयोग किस शब्द के लिए होता है। जो एच डबल टी पी जो लिखा हुआ है, H double T P S, तो इसमें जो पी होता है इसकी फुल फॉर्म आपको बतानी है कि क्या हो जाएगा। जो H double T T P लिखा हुआ है इसकी फुल फॉर्म आपको बतानी है कि इसकी फुल फॉर्म क्या हो जाएगी।
ठीक है, इसकी फुल फॉर्म आपको बतानी है, तो इसकी फुल फॉर्म क्या हो जाती है? हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल, ठीक है, और सिक्योर, यस से क्या हो जाता है? Secure, hyper text text transfer protocol secure, ठीक है, तो ये इसकी फुल फॉर्म हो जाती है। और जब ये फुल फॉर्म अगर आपकी बन जाएगी तो फिर आपका यहाँ पे पी से क्या मिल गया? तो पी से भैया प्रोटोकॉल मिल गया, ठीक है, पी से क्या मिल गया? पी से प्रोटोकॉल मिल गया। चलो आगे बढ़ेंगे। देखो क्या लिखा हुआ है 38 नंबर, किसी प्रोग्राम को बनाते समय निर्देशों का समूह जो एक कंप्यूटर द्वारा निष्पादित होता है क्या कहलाता है? चलो भाई बताओ क्या कहलाता है? <clears throat> जो प्रोग्रामों का एक समूह होता है, निर्देशों का एक समूह होता है जो कंप्यूटर द्वारा निष्पादित यानी कि एग्जीक्यूट किया जाता है, क्या कहलाता है? तो दोस्तों वो कहलाता है आपका कोड या आपका प्रोग्राम कहलाता है। क्या कहलाता है? या तो कोड कहलाता है या प्रोग्राम कहलाता है, ठीक है। तो बस चलो आगे बढ़ेंगे। उनतालीस नंबर, कंप्यूटर वायरस द्वारा स्वयं की पुनरावृत्ति के लिए किस युक्ति का प्रयोग किया जाता है? चलो, कंप्यूटर वायरस द्वारा स्वयं की पुनरावृत्ति यानी कि <clears throat> डुप्लीकेट इटसेल्फ, ठीक है, तो किसका उपयोग किया जाता है? स्वैप का, इंक्रीमेंट का, स्वपन का या स्वार्म का? चलो भाई जल्दी से आंसर देंगे कि किसका उपयोग किया जाता है उनतालीस नंबर में। बिल्कुल यहाँ पे स्वपन का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। ये एक दोषपूर्ण प्रोग्राम होता है, यानी कि ये इफेक्टेड डिफेक्टेड प्रोग्राम होता है जो आपको क्या करता है, जो अपना ही कॉपी तैयार करता रहता है, अपनी ही कॉपी तैयार करता रहता है और तैयार करने के साथ में आपके कंप्यूटर में इस तरीके से घुल मिल जाएगा, इस तरीके से आपको सामने लाके खड़ा कर देगा कि आप उसमें कुछ भी नहीं कर पाएंगे। और इतनी प्रतिलिपियां बन जाती हैं कि आपका सर्वर जो होगा क्रैश हो जाएगा, या कह सकते हैं कि जो आपकी उसकी फाइल होती है वो क्रैश कर जाती है। चलो 40 नंबर देखो यहाँ पे क्या हो जाएगा। 40 नंबर में यहाँ पे लिखा हुआ है कि डेटाबेस से जानकारी को पुनः प्राप्त और कभी-कभी डेटाबेस में सुधार करने के लिए किस भाषा का उपयोग किया जाता है? High level language, SQL, query language या 4GL। देखो इसीलिए स्पैम नहीं होता। स्पैम का मतलब होता है किसी चीज को बहुत ही ज्यादा मात्रा में आपके पास पहुंचाना। जैसे अभी आप लोग जो मैसेज कर रहे हो, जो आप लोगों की जो लाइव चैट चल रही है, ये एक तरीके का क्या है, ये लाइव चैट है। लेकिन इसमें अगर आप किसी एक मैसेज को ही बार-बार सारे के सारे लोग रिपीट कर देंगे तो वो हो जाता है स्पैमिंग।
चलो तो 40 में यहाँ पे क्या बताया जा रहा है, 40 में सी बताया जा रहा है, क्वेरी लैंग्वेज। और इसीलिए कल मैंने लैंग्वेज का भी एक पैटर्न आपको एक वीडियो कराया था जिसके माध्यम से आप थोड़ा सा इसके बारे में भी सीख सकें। और दोस्तों यार इतनी देर से मैंने अगर आपको लाइक के लिए नहीं कहा है तो दोस्तों कुछ तो आप भी सोचा करो कि अगर 25 लोग लाइव बैठे हो तो इसका मतलब लाइक्स की संख्या कम से कम 25 तो होनी चाहिए थी। हाँ, कॉपी पेस्ट के तरीके से। तो भाई जल्दी से एक बार सभी लोग मिलकर जरा लाइक कीजिए। चलो 41 नंबर में क्या हो जाएगा, यहां पे लिखा हुआ है एक डेटाबेस में डेटा प्राप्त करने के लिए निम्नलिखित में से किस लैंग्वेज का उपयोग किया जाता है। एक डेटाबेस में डेटा प्राप्त करने के लिए निम्नलिखित में से किस लैंग्वेज का उपयोग किया जाता है? ASP.NET, Java, SQL, C plus. नहीं लाइक करोगे यार, आप लोगों से कुछ भी कहना मतलब यार, मतलब एक होता है ना भैंस के आगे बीन बजाना, ये कहावत किसने किसने सुनी हुई है? ये कहावत किसने किसने सुनी है कि भैंस के आगे बीन बजाना, ये कहावत सुनी है ना? हाँ, तो बस सेम पैटर्न वैसे ही आप लोगों का भी होता है, क्योंकि आप लोगों के सामने अगर मैं यहाँ पे कुछ भी कर भी दूं तो भी आप लोगों के ऊपर कोई भी फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि आप लोगों के हिसाब से <clears throat> आप लोगों को क्या लगता है ना कि अरे सर जी का क्या है यार, वो तो कह ही रहे हैं, उनको कहने दो। तो दोस्त ऐसा नहीं होता है, अगर आपसे कोई बात कही जा रही है तो उसको थोड़ा सा ध्यान दे लिया करें, क्योंकि अगर आप लोग अपने फ़ायदा देख रहे हैं तो दोस्त कुछ तो फ़ायदा मेरा भी होना चाहिए ना, क्योंकि अगर मैं आपसे पैसा नहीं ले रहा हूँ तो फिर कुछ तो सोचा करिए आप लोग ना। और आप लोग बताइए कितना कहलवाते हैं, फिर मैसेज क्या आते हैं, अरे सर जी तो लाइक मांग रहे हैं। अरे यार लाइक मांग नहीं रहे हैं, आपको खुद करना चाहिए। चलो तो इकतालीस नंबर में क्या हो जाएगा, एसक्यूएल हो जाता है। क्या हो जाता है, एसक्यूएल हो जाता है। चलो बयालीस नंबर देखो क्या हो जाएगा। बयालीस नंबर में लिखा हुआ है कि कंप्यूटर के किस यूनिट को कंप्यूटर का मस्तिष्क कहा जाता है। कंप्यूटर के किस यूनिट को, यानी कि which part of the computer is known as the brain of computer. Computer के किस यूनिट को कंप्यूटर का मस्तिष्क कहा जाता है? बिल्कुल भैया सीपीयू को। सीपीयू की फुल फॉर्म, सीपीयू की फुल फॉर्म जल्दी से यहीं पे सभी लोग सीपीयू की फुल फॉर्म भी बताएंगे जल्दी से भाई, सभी लोग सीपीयू की फुल फॉर्म भी बताइए यहाँ पे, सीपीयू की फुल फॉर्म क्या होती है। और ऑफलाइन देखने वाले बच्चे भी अपनी सीपीयू की फुल फॉर्म को यहाँ पे आपके जो चैट है आप लोग वहां पे इसको मेंशन करेंगे, कमेंट में मेंशन करेंगे, चैट में नहीं कमेंट में आप लोग सीपीयू की फुल फॉर्म को मेंशन करेंगे। चलो तैंतालीस नंबर, निम्नलिखित में से कौन पोर्टेबल तथा ढोने में आसान है? Super computer, mini computer, laptop या इनमें से कोई नहीं। चलो भाई तैंतालीस नंबर में जल्दी से आंसर दीजिए। चलो तैंतालीस में सी बताया जा रहा है, यानी कि लैपटॉप। भैया बिल्कुल लैपटॉप को आप फोल्ड कीजिए, बैग में रखिए और चलते बनिए। चलो फिर देखो यहाँ पे यार ये बहुत ज्यादा मोटा हो रखा है, पांच ही नंबर पे तो लगा है फिर भी इतना मोटा। निम्नलिखित में से एक किलोबाइट के समतुल्य होता है, एक केबी के बराबर क्या होता है? 128 बाइट, 256 बाइट्स और 512 बाइट्स या 1024 बाइट्स। चलो भाई जल्दी से 44 नंबर में आंसर दीजिए।
44 में भाई आंसर दीजिए जल्दी से। हाँ, 1024 बाइट्स होता है, क्योंकि चार एक निबल जब मिलता है, एक निबल मिलता है तो 4 बिट बनाता है, ठीक है। और जब एक बाइट मिलता है तो ये 8 बिट बनाता है, ठीक है, 8 बिट बनाता है, ठीक। और याद कह सकते हैं कि बराबर इसी के 2 निबल बन जाते हैं। फिर ऐसे ही एक केबी जब मिल जाता है तो इसमें क्या हो जाता है, 1024 बाइट हो जाते हैं। और फिर इसके आगे का पैटर्न आपको पता है। चलो फिर नीचे लिखा हुआ पाइथन is आ, पाइथन क्या है? तो पाइथन मशीनी लैंग्वेज है, लो लेवल लैंग्वेज है, हाई लेवल लैंग्वेज है, हाई लेवल लैंग्वेज है, असेंबली लैंग्वेज भी दे रखा है। चलो भाई जल्दी से बताओ यहां पे 45 नंबर में क्या आंसर हो जाएगा। Python is a high level language, बिल्कुल हाई लेवल लैंग्वेज हो जाएगा यहाँ पे। चलो आगे बढ़ते हैं, 46 नंबर देखो क्या हो जाएगा। 46 नंबर में लिखा हुआ है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड 2013 में प्रिंट प्रीव्यू के लिए शॉर्टकट कुंजी क्या है? Control plus F four, control plus F two, control plus alt plus F three, control plus F twelve. चलो प्रिंट प्रीव्यू, प्रिंट प्रीव्यू तो हम लोग बहुत बार पढ़ चुके हैं, तो इसलिए गलती नहीं होनी चाहिए प्रिंट प्रीव्यू में। हाँ 46 में बी बिल्कुल सही हो जाएगा, जो भी लोग बी दे रहे हैं और जो भी लोग ए दे रहे हैं, ए नहीं होता है दोस्त, alt plus control plus F four नहीं, लेकिन आल्ट प्लस एफ फोर से आप जिस फाइल पे होते हैं वहां से आप कट हो जाते हैं, हट जाते हैं, बिल्कुल खत्म हो जाता है वो। चलो 47, निम्नलिखित में से कौन एक इंटरनल स्टोरेज डिवाइस हो सकता है? Pen drive, compact disc, hard disk या डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क, जिसको डीवीडी भी बोलते हैं। चलो भाई यहाँ पे आपको जो इंटरनल स्टोरेज डिवाइस में क्या शामिल हो सकता है? हार्ड डिस्क, बिल्कुल सही हो जाएगा। चलो MS Excel 2016, what is the result of the following formula? Minimum 10, 20, 30, 40, 50। MS Excel 2016 में निम्नलिखित फार्मूला का मान का परिणाम, मतलब फार्मूला का क्या परिणाम आता है? 48 नंबर। चलो भाई 48 नंबर बताओ जल्दी से, 48 नंबर में क्या फार्मूले का आंसर क्या आ जाएगा? बिल्कुल अगर एम आई एन लिखा है इसका मतलब मिनिमम वैल्यू बतानी है, एम एक्स लिखा हुआ है एम ए एक्स तो इसका मतलब आपको आपकी मैक्सिमम वैल्यू बतानी है। चलो भाई फिर देखेंगे यहाँ पे इनमें से क्या एक हार्डवेयर अवयव नहीं है? इनपुट यंत्र यानी कि input device, operating system, CPU, memory device. चलो इसमें से हमको बताना है कि एक क्या एक हार्डवेयर अवयव नहीं है।
चलो हार्डवेयर में बताया जा रहा है इन सॉरी ऑपरेटिंग सिस्टम बताया जा रहा है, इनपुट डिवाइस नहीं हो सकता। इनपुट डिवाइस तो किसी भी रूप में, वो तो हार्डवेयर ही होता है। आपका माउस क्या है, इनपुट डिवाइस है, कीबोर्ड क्या है, इनपुट डिवाइस, तो ये सब तो हार्डवेयर में शामिल हो जाते हैं। ऑपरेटिंग सिस्टम तो एक तरीके का ऑपरेटिंग सॉफ्टवेयर होता है ना, विंडो ऑपरेटिंग सिस्टम है, आप कैसे कह सकते हैं कि वो सॉफ्टवेयर में नहीं है, हार्डवेयर में है। चलो 50 नंबर देखो क्या हो जाएगा। निम्नलिखित इनपुट उपकरणों में से कौन डिस्प्ले सब स्क्रीन पर ऑब्जेक्ट का चयन करने के लिए एक प्रकाश संवेदनशील डिक्टेटर का प्रयोग करता है? OMR, light pen, scanner या प्रिंटर। इंग्लिश वाले भाई इंग्लिश में जरूर पढ़ लेना, तभी आप इसका क्वेश्चन का आंसर आसानी से दे पाएंगे। चलो बिल्कुल भैया, यहाँ पे लाइट पेन बिल्कुल सही हो जाएगा। और मुझे अब मुश्किल से आपके लिए 20 सेकंड का समय दीजिए, मैं अभी बस जस्ट अभी आ गया। चलो भाई, तो हम लोग फिर से कंटिन्यू हो चुके हैं, लाइव हो चुके हैं। चलो चलो अब यहाँ पे हम लोग पॉस्को पे पहुंच गए हैं and other children safety related act of India. चलो इक्यावन नंबर देखो क्या हो जाएगा। राष्ट्रीय बाल अधिक राष्ट्रीय बालक अधिकार संरक्षण आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति की जाती है, किसके तहत की जाती है? देखो यहाँ पे केंद्रीय सरकार द्वारा, राष्ट्रपति द्वारा, संसद द्वारा या मुख्य न्यायाधीश द्वारा। चलो इक्यावन नंबर में जल्दी से आंसर दो, कौन करता है? <clears throat> स्कैनर जो है कभी भी सॉफ्ट कॉपी नहीं कहा जाएगा। जब आप ये कहेंगे कि स्कैनर जो है हार्ड कॉपी को सॉफ्ट में कन्वर्ट करता है, नहीं, स्कैनर जो है आपको डिजिटल रूप में कन्वर्ट करता है। आपके इमेजेस को, आपके टेक्स्ट को, आपकी फोटो को, सबको वो किस में करेगा, तो वो डिजिटल रूप में कन्वर्ट करता है, ये याद रखना आप, ठीक है। चलो तो इक्यावन नंबर में क्या हो जाएगा, तो केंद्रीय सरकार की नौकरी है तो केंद्रीय सरकार ही उसके ऊपर गठित करेगा। चलो बावन नंबर देखो क्या हो जाएगा। बावन नंबर में लिखा हुआ है कि बच्चों के लिए निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा अधिनियम 2009 की कौन सी धारा और अनिवार्य शिक्षा प्रदान की जाती है? निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा कौन सी धारा के तहत दी जाती है? जल्दी से भाई बावन नंबर में बताओ। Section three, section four, section five and section six.
ये वाला टॉपिक मुझे नहीं आता और मेरे एग्जाम में भी नहीं है। हाँ बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है, तो आप इसके लिए आप सिर्फ बैठ के देखिए, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन ये याद रखना कि ये वाले जो आपके सामने जो कुछ पॉस्को के कुछ रिलेटेड आपके ऐसे होते हैं, कुछ एग्जाम ऐसे होते हैं जैसे खासकर पुलिस का एग्जाम, उसमें पॉस्को आपको पूछ देते हैं वो। चलो यहाँ पे सेक्शन थ्री बिल्कुल सही हो जाएगा, सेक्शन थ्री में ये बात बताई गई है। चलो, कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय योजना का लक्ष्य निःशुल्क शिक्षा प्रदान करना है, किसको? सभी बालिकाओं को, सभी बच्चों को, केवल विकलांग बालिकाओं को, या उपयुक्त सभी को। चलो भाई तिरपन नंबर में आंसर देंगे कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय। अगर बालिका शब्द लगा हुआ है तो इसका मतलब है वो सभी गर्ल्स को प्रोवाइड करेगा, ऑल चाइल्ड गर्ल, मतलब आज ऑल गर्ल चाइल्ड। चलो, उत्तर प्रदेश में सबरी संकल्प अभियान जो है चलाया गया था, किसके लिए? गरीबी मिटाओ के लिए, कुपोषण मिटाओ के लिए, बेरोजगारी मिटाओ के लिए, या निरक्षरता मिटाओ के लिए। चलो भाई, सबरी किसके लिए था? सबरी संकल्प अभियान। और रही बात आपकी करंट की, तो दोस्तों कोशिश मैं इस कोशिश में हूं कि आपको एक साल का करंट, इंपॉर्टेंट करंट प्रोवाइड करा दिया जाए, और आपका अगर वहां से कुछ भी एक भी क्वेश्चन फंस जाता है तो दोस्त एक नंबर का आपको फायदा हो जाएगा। तो कोशिश मेरी यही है वीडियो रिकॉर्ड हो जाए, पीडीएफ बन गई है, रिकॉर्ड करने के ऊपर डिपेंड करता है कब रिकॉर्ड होती है। चलो, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये कुपोषण मिटाओ के लिए दिया गया था। चलो, वर्तमान में शिशु मृत्यु दर कितनी है? वर्तमान में शिशु मृत्यु दर जो है वो क्या है? 6.5%, 6.7%, 6.9% एंड लास्ट में 5%। चलो भाई जल्दी से यहाँ पे हमको बताना पड़ेगा कि कौन जो उसकी शिशु मृत्यु दर है वो कितनी है। चलो यहाँ पे बी बताया जा रहा है, यानी कि 6.7%, बिल्कुल सही हो जाओगे। शिशु मृत्यु दर जो है वो 6.7% है। हाँ बिल्कुल। चलो फिर यहाँ पे छप्पन नंबर देखो, छप्पन नंबर में क्या हो जाएगा, लिखा हुआ है बालकों को स्वस्थ और सुरक्षा के सबसे संबंधित नियम बनाने की शक्ति निहित है किसमें? समुचित सरकार में, राज्य सरकार में, केंद्रीय सरकार में, या बी और सी दोनों में। चलो छप्पन नंबर बताओ शेषनाथ यादव जी, दोस्त क्वेश्चन नंबर मेंशन कर दें, आप भी, आप भी क्वेश्चन नंबर जरूर मेंशन कर दें। बिल्कुल भैया, तो यहां पे क्या हो जाएगा, बालकों को स्वस्थ और सुरक्षा से संबंधित नियम बनाने की शक्ति किसमें निहित होती है? हाँ, तो ये निहित होती है समुचित सरकार में, यानी कि the appropriate government में। चलो सत्तावन नंबर क्या लिखा हुआ, अनैतिक व्यापार यानी कि निवारण अधिनियम 1956 की धारा टू एफ में परिभाषित है। देखो परिभाषाएं आपको टू में ही मिलती हैं, उसके टू एफ में आपको क्या बताया गया है, तो उसके टू एफ में बताया गया है आपको, क्या बताया गया है, हाँ वेश्यावृत्ति या प्रोस्टिट्यूशन के बारे में बताया गया है।
चलो, जैसे बच्चों को किडनैप कर लेते हैं और फिर इस धंधे में या इस प्रोस्टिट्यूशन के जो काम है इसमें ढकेल दिया जाता है, तो इसलिए उसके बारे में इसको बताया गया है। लैंगिक अपराधों से बालकों के संरक्षण अधिनियम 2012 के अंतर्गत किस धारा में बालकों को विधिक व्यवसायी की सहायता लेने का अधिकार दिया गया है? धारा 41, धारा 39, धारा 43 और धारा 40। चलो भाई अट्ठावन नंबर में बताएंगे कि अट्ठावन में क्या आंसर आएगा। अट्ठावन में क्या आंसर आएगा? तो अट्ठावन में चौथा बताया जा रहा है, कुछ लोगों का अट्ठावन में चौथा आ रहा है। बिल्कुल भैया यहाँ पे अट्ठावन का चौथा यानी कि धारा चालीस हो जाएगा। चलो फिर देखो उनसठ नंबर देखो क्या हो जाएगा कि बाल विवाह प्रतिषेध अधिनियम 2006 की किस धारा में महिलाओं को जेल की सजा से छूट प्रदान की गई है? चौदह, ग्यारह, पंद्रह और सत्रह। चलो भाई उनसठ नंबर में जल्दी से बताएंगे कि उनसठ नंबर में सेक्शन ग्यारह बताया जा रहा है। <clears throat> बहुत अच्छा भाई, जो भी है आपका नाम I am जो भी है, खैर बहुत अच्छे से आप आंसर दे रहे हैं। आज आपके लगभग लगभग क्वेश्चन सही हो रहे हैं, आपके ये क्वेश्चन हमें लगता है पढ़े हुए हैं। चलो उत्तर प्रदेश में लिंगानुपात कितना है प्रति एक हजार पुरुषों पर? सेक्शन में गड़बड़ हो जाती है, अब क्या ही बताया जाए, इतने तो सेक्शन है, अगर मैं वीडियो बना के भी आपको दे दूंगा तो भी आपको वो याद नहीं होंगे ऐसे, क्योंकि उसके लिए समय चाहिए होता है और इस समय पे आपके पास समय है नहीं। आज पांच या छह चैप्टर हैं, चाहो तो आप सबके सेक्शन रट डालो। चलिए यहाँ पे आपको बताना पड़ेगा कितने हैं यूपी में आपकी जो यहाँ पे जनगणना के अनुसार एक हज़ार पुरुषों पे कितनी महिलाएं हैं, तो नौ सौ इकतालीस हैं, बिल्कुल सही हो जाएगा। टोटल कितनी है? टोटल पूरे भारत में कितनी महिलाएं हैं एक हज़ार पुरुषों पे? यहां से एडमिनिस्ट्रेटिव एप्टीट्यूड स्टार्ट हो जाएगा। टोटल एक हज़ार पुरुषों पे भा, पूरे भारत में कितनी महिलाएं हैं? चलो नौ सौ पैंतालीस हैं, नौ सौ पैंतालीस है, नौ सौ तैंतालीस हैं, जो भी हैं, ठीक है, हाँ नौ सौ तैंतालीस हैं शायद, ठीक। इकसठ नंबर देखो क्या हो जाएगा, छात्रावास मेस में आने वाले खर्च के बिल का मेस अधीक्षक कितने दिनों के अंदर भार धारक अधिकारी के यहां जमा करा देता है? दो दिन के अंदर, तीन दिन के अंदर, चार दिनों के अंदर और इनमें से कोई नहीं। तो देखो जितने भी प्रैक्टिस सेट अभी तक मैंने कराए हैं इसमें क्वेश्चंस कुछ रिपीटेड हैं, लेकिन हर बार नए क्वेश्चंस देखने को मिल रहे हैं। ये एक अच्छी चीज है कि यहाँ पे आपको हर बार एक नए क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं और ये यही नए क्वेश्चंस आपको आपके दिमाग में छापने के लिए अच्छा है कि आपको इससे फायदा ही मिलेगा। तो क्या हो जाएगा, तीन दिनों के अंदर, बिल्कुल भैया तीन दिनों के अंदर वो जमा करा देता है। चलो बासठ नंबर देखो क्या हो जाएगा, वार्डन और छात्रों के बीच सकारात्मक संबंध कैसे बनाया जा सकता है? जितना संभव हो छात्रों के साथ बातचीत से बचना, सहानुभूति दिखाना और छात्रों के दृष्टिकोण को समझना, छात्रों की चिंताओं और राय को नजरअंदाज करना, केवल नियम और विनियमों को लागू करने पर केंद्रित रहना। चलो भाई जल्दी से बताइए कि इसमें क्या आंसर सही आ जाएगा बासठ नंबर में।
बिल्कुल भैया यहाँ पे बी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। चलो तिरसठ नंबर देखो क्या हो जाएगा। छात्रों को छात्रावास के माहौल में ढलने में मदद करने में वार्डन की क्या भूमिका होती है? शैक्षणिक मामलों पर ध्यान केंद्रित करना और अन्य मुद्दों की अनदेखी करना, प्रारंभिक समायोजन अवधि के दौरान सहायता और मार्गदर्शन प्रदान करना, वरिष्ठ और कनिष्ठ छात्रों के बीच बातचीत बातचीत को प्रोत्साहित करना, विद्यार्थियों के संघर्ष और नजरअंदाज करना और उन्हें स्वयं को समझने देना। चलो भाई तिरसठ नंबर में जल्दी से आंसर बताओ। क्वेश्चन तो आपके लिए ये आसान हो गया, इतना ज्यादा तो टफ नहीं रहा क्योंकि उसने जो चीज पूछी आप इसका आंसर आसानी से दे सकते हैं। देखिए आंसर आ भी रहा है, तिरसठ का बी बिल्कुल सही हो जाएगा। चौसठ नंबर, गोपनीयता और सुरक्षा के संदर्भ में एक छात्र वार्डन को छात्रों के निजी सामान को कैसे संभालना चाहिए? अच्छा चलो, सुरक्षा के संदर्भ में एक छात्रावास वार्डन को छात्रों के जो निजी सामान को कैसे संभालना चाहिए यह सुनिश्चित करने के लिए कि कोई प्रतिबंधित वस्तु मौजूद नहीं है। छात्रों की निजता का सामान करेंगे, यदि सुरक्षा संबंधी चिंताएं हो तो हस्तक्षेप करें। छात्रों के निजी सामान के बारे में अन्य निवासियों के साथ साझा करें। व्यक्तिगत सामानों की अधिक प्रभावी ढंग से निगरानी करने के लिए उन्हें एक सामान्य क्षेत्र में रखें। चलो भाई चौसठ नंबर में जल्दी से आंसर दीजिए कि क्या हो जाएगा। चलो अच्छा, मैंने चौसठ का जब तक जब तक क्वेश्चन पढ़ा आप लोगों ने उसका आंसर भी दे दिया। बिल्कुल भैया यहाँ पे सेकंड ऑप्शन आपका बिल्कुल सही हो जाएगा कि छात्रों की निजता का सम्मान करेंगे, यदि सुरक्षा संबंधी चिंताएं हो तो हस्तक्षेप भी करेंगे, बिल्कुल सही है। चलो पैंसठ नंबर देखो यहाँ पे क्या हो जाएगा कि लिखा हुआ है कि मेस पर्यवेक्षक द्वारा निम्नलिखित में से निम्नलिखित के द्वारा मेस के भोजन की स्वच्छता और गुणवत्ता सुनिश्चित की जा सकती है। किसके द्वारा? भोजन की गुणवत्ता की जांच, सभी सामग्री को सुनिश्चित अनुपात हो, नाश्ते, दोपहर के भोजन और रात के खाने के समय भोजन के सुचारू वितरण की निगरानी, मेस कैंटीन, स्टाफ और आसपास के क्षेत्रों की स्वच्छता व सफाई की जांच करना। चलो भाई तो यहाँ पे क्या आंसर सही हो जाएगा आपका बताओ भाई, पैंसठ नंबर में क्या सही हो जाएगा? पैंसठ ही तो है ये, हाँ पैंसठ नंबर है। चलो भाई पैंसठ नंबर में जल्दी से बताओ क्या सही हो जाएगा। तो पैंसठ में आपका पहला, दूसरा और तीसरा, ये दोनों ऑप्शन आपके सही हो जाएंगे, ठीक है, तीनों मतलब। चलो भाई छियासठ नंबर देखो क्या हो जाएगा। यदि छात्रावास वार्डन को छात्रों के बीच शरारत या बदमाशी के मामले का संदेह हो तो उसे क्या करना चाहिए? तो स्थिति को यह मानकर नजरअंदाज कर दें कि यह अपने आप ठीक हो जाएगी, बिना किसी सबूत के कथित धमकाने वाले का सामना करना सामना करें, निष्पक्ष जांच कर उचित कार्रवाई करें या पीड़ित की स्थिति को स्वतंत्रता रूप से संभालने की सलाह दें। चलो भाई जल्दी से इसका आंसर दीजिए आप लोग, यहाँ पे क्या आंसर सही हो जाएगा।
चलो 66 में क्या सही हो जाएगा दोस्तों? तो यहाँ पे जो 66 में सी तीसरा ऑप्शन है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। क्यों? क्योंकि उसकी जो है आपको निष्पक्ष जांच करें और उचित कार्रवाई करेंगे, तभी तो आप उसको कंप्लीट कर पाएंगे। बिल्कुल भैया। सड़सठ नंबर क्या लिखा हुआ है, छात्र की ओर से किया गया असामान्य व्यवहार किस रजिस्टर में दर्ज होगा? उपस्थिति रजिस्टर, हाउस मीटिंग रजिस्टर, शैक्षणिक रजिस्टर या इनमें से कोई नहीं। चलो सड़सठ नंबर में आंसर देंगे। चलो सड़सठ में डी बताया जा रहा है। और भी लोग क्वेश्चंस के आंसर दें। आज बच्चे कहाँ गए भाई, बच्चों की संख्या बहुत कम है, आज तो बीस भी संख्या नहीं पहुंच रही है। चलो यहाँ पे नन ऑफ the above हो जाएगा, क्योंकि ये परामर्श रजिस्टर में दर्ज किया जाता है। कहाँ पे दर्ज किया जाता है? ये परामर्श रजिस्टर में दर्ज किया जाता है। ठीक है, ये परामर्श रजिस्टर में दर्ज किया जाता है। चलो भाई अड़सठ नंबर देखो क्या लिखा हुआ है, एक छात्रावास वार्डन छात्रों और छात्रावास कर्मचारियों के बीच सकारात्मक और सम्मानजनक संबंध को बढ़ावा देने में कैसे योगदान दे सकता है? अच्छा भाई, कर्मचारियों को छात्रों पर अधिकार और प्रभुत्व स्थापित करने के लिए प्रोत्साहित करना, संघर्षों में मध्यस्थता करना और छात्रों तथा कर्मचारियों के बीच खुले संचार को बढ़ावा देना, छात्रों और कर्मचारियों के बीच किसी भी असहमति को नजरअंदाज करना, झगड़ों में पक्ष लेना और छात्रों तथा कर्मचारियों के बीच तनाव बढ़ाना। चलो भाई 68 में जल्दी से आंसर दो, क्या आंसर हो जाएगा आपका? 68 में ए बताया जा रहा है। चलो भाई जल्दी से हम भी देखते हैं ए क्या है। अच्छा आ, <clears throat> चलो हाँ टू हो जाएगा बिल्कुल भैया, यहाँ पे टू आंसर सही हो जाएगा कि संघर्षों में मध्यस्थता करना और छात्रों तथा कर्मचारियों के बीच खुले संचार को बढ़ावा देना, तभी जो है आपका ये सम्मानजनक और सकारात्मक संबंध बढ़ेगा। उनहत्तर नंबर, वर्तमान में देश भर में कितने EMRS के स्कूल कार्यरत हैं? ये तो आपने अब तक सर्च कर लिया होगा, 100% श्योर है कि जब से आपने फॉर्म भरा होगा तब से अभी तक ये देख लिया होगा कि आपके स्टेट में या आपके जिले में सबसे नज़दीक कौन सा पड़ेगा, तो आपने अभी तक ये तो देख ही लिया होगा, तो इसलिए इसका आंसर तो आपको आसानी से पता होगा कि कितने EMRS विद्यालय हैं। चलो तो यहाँ पे EMRS के जो टोटल स्कूल हैं वो कितने हो जाएंगे दोस्तों? वो अभी तक 401 ही हैं टोटल। कितने हैं? 401 हैं। और इसमें बहुत ही सुविधाएं मिलती हैं और अभी तक जो है इसके बारे में कहीं भी कोई वैकेंसीज वगैरह ऐसी कोई देखने को नहीं मिली थी। शैक्षणिक जो है, जो टीचर्स की वैकेंसी थी वो तो आपको देखने को मिली, लेकिन आज तक आपको इस तरीके की वैकेंसी नहीं देखने को मिली थी जिस तरीके की इस बार आई हैं।
चलो लिखा हुआ है वार्डन को निम्नलिखित में से किस नियम से अच्छी तरह परिचित होना चाहिए या अनिवार्य है? खेल, राष्ट्रीय खेल दिशा निर्देश, छात्रावास भवन निर्माण मानदंड, राष्ट्रीय पंचायती राज कानून, स्थानीय पंचायती राज कानून सॉरी, और छात्रावास नीतियां और दिशा निर्देश। चलो भाई 70 नंबर में बताओ उसको किस नियम से भली भांति परिचित होना चाहिए। चलो बिल्कुल, हाँ 70 में डी बिल्कुल सही हो जाएगा कि उसको जो है छात्रावास नीतियां और दिशा निर्देश से कम से कम तो परिचित होना ही चाहिए, तभी तो वो वहां पे काम चला पाएगा। चलो 71 नंबर देखो यहाँ पे क्या हो जाएगा। लिखा हुआ है वार्डन और वार्डन को छात्रों के लिए कब सुलभ होना चाहिए? दिन के विशिष्ट घंटे, केवल कार्य दिवस पर, केवल भोजन के समय, आवश्यकता अनुसार जब भी छात्रों को सहायता की आवश्यकता हो। चलो भाई 71 नंबर का जल्दी से आंसर दीजिए। 71 में डी बताया जा रहा है, यानी कि जब आवश्यकता अनुसार जब भी छात्रों को आवश्यकता हो तब जो है वार्डन को छात्रों के लिए उपस्थित होना चाहिए। ये बिल्कुल सही बन जाएगा भाई। चलो 72 नंबर देखो क्या हो जाएगा। लिखा हुआ है पर्यावरण चेतना को बढ़ावा देने के लिए एक छात्रावास वार्डन की क्या भूमिका होती है या हो, होगी। बिल्कुल रटने वाली कोई चीज ही नहीं है, आप क्वेश्चंस को पढ़िए, एडमिनिस्ट्रेटिव एप्टीट्यूड है यार, ये तो नॉर्मल तरीके से भी दे सकते हो। चलो आप जो है उनको कैसे बढ़ावा दोगे छात्रावास को, पर्यावरण चेतना को बढ़ावा देने के लिए उसकी क्या भूमिका होनी चाहिए? पानी और बिजली जैसे संसाधनों की बर्बादी को प्रोत्साहित करना, छात्रों को पर्यावरण अनुकूलन पहलों को भाग लेने के लिए हतोत्साहित करना, फिर जागरूकता अभियान आयोजित करना और संधारणीय प्रथाओं को बढ़ावा देना, पर्यावरण संबंधी चिंताओं को नजरअंदाज करना और केवल छात्र प्रबंधन पर ध्यान केंद्रित करना। चलो भाई जल्दी से इसका आंसर दीजिए 72 नंबर का। 72 में आप अगर आंसर को सही से देखें तो आपको यहाँ पे गलती होने के कोई चांसेस ही नहीं है। क्यों? क्योंकि उसने यहाँ पे साफ-साफ बता रखा है कि सभी में किसी में हतोत्साहित करना लिखा हुआ है, किसी में जानकारी ना देना लिखा हुआ है। तो आप एक चीज ये देख रहे होंगे कि छात्रों को पर्यावरण के अनुकूल पहलों, पहलों के भाग लेने के लिए हतोत्साहित करना, और फिर जब हतोत्साहित लिखा है बर्बादी करना, प्रोत्साहित करना बर्बादी के लिए तो कैसे हो सकता है? तो तीसरा क्या लिखा हुआ है, जागरूकता अभियान आयोजित करना और जो संधारणीय प्रथाओं को बढ़ावा देना, ये हो जाएगा। चलो 73 नंबर देखो क्या लिखा हुआ है यहाँ पे। 73 नंबर में लिखा हुआ है कि छात्रावास प्रबंधन समिति को कितने अंतराल पर सुरक्षा ऑडिट करना अनिवार्य है? 2 माह, 3 माह, 4 माह, 6 माह। चलो भाई जल्दी से बताओ कितने माह पर सुरक्षा की जांच करनी चाहिए।
तिहत्तर में बताया जा रहा है भाई तीन माह। अच्छा भाई, ये इनका नाम जो भाई थोड़ा सा अटपटे ढंग से लिखा हुआ है, मुझे ऐसा लगता है कि ये भाई जो है बिल्कुल टॉप मार सकते हैं, क्योंकि इनका अभी तक एक भी क्वेश्चन गलत नहीं हुआ है। इसका मतलब इनकी तैयारी जो है बहुत बेहतरीन हो रखी है, और जब इतनी अच्छी तैयारी हो रखी है तो हंड्रेड परसेंट है कि इनका पेपर भी अच्छा जाएगा, या तो ये टीचर होंगे। चलो तो यहाँ पे तीसरा ऑप्शन बिल्कुल, मतलब दूसरा ऑप्शन तीन माह बिल्कुल सही हो जाएगा। चलो, छात्र छात्राओं में POCSO E box N C P C R के बारे में जागरूकता कराने का दायित्व किसका होता है? चलो भाई बताओ, ये दायित्व किसका होता है? चौहत्तर में छात्रावास अधीक्षक का, वार्डन का, सिक्योरिटी गार्ड का, या ऑल ऑफ the above का? अरे एक क्वेश्चन अगर गलत भी हुआ है तो उससे क्या ही फर्क पड़ेगा, ये भी तो सोचो। चलो यहाँ पे बिल्कुल भैया, यहाँ पे हॉस्टल जो अधीक्षक होता है, छात्रावास अधीक्षक, ये उसकी जिम्मेदारी होती है। चलो पचहत्तर नंबर देखो, छात्रावासों में कितने छात्रों के लिए एक टॉयलेट का प्रावधान है? सात छात्र, दस छात्र, पांच छात्र या बीस छात्र। चलो पचहत्तर नंबर देखो। और दोस्तों देखो उनतालीस लोग लाइव बैठे हो, लाइक्स की संख्या आप लोगों ने अभी तक जो है सिर्फ उनतीस है। और भाई आप लोगों से मैंने बहुत देर से लाइक के लिए नहीं कहा है, तो दोस्तों भाई सभी से रिक्वेस्ट है कि भाई एक बार अपने आप को देख लें और लाइक कर दें। जिन्होंने भी अभी तक वीडियो को लाइक ना किया हो वो सभी लोग एक बार वीडियो को लाइक कर दें, तो हम लोग पैंतीस लाइक पे पहुंच जाएंगे। जल्दी भाई एक बार सभी लोग वीडियो को भैया जरा लाइक मार दीजिए, एक बार सभी लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए जल्दी से। बयालीस लोग लाइव हो चुके हो अभी। चलो यहाँ पे सात स्टूडेंट पे, सात छात्रों पे एक जो है वो इस टॉयलेट बनाने का प्रावधान है। चलो फिर देखो यहाँ पे छिहत्तर नंबर देखो, छात्रावास में कक्षों का आवंटन किसके सलाह से किया जाता है, यानी कि with whose consultant consultation the room were allotted allocated in the hostel, किसके सहमति से या किसके सलाह पर जो है ये रूम का आवंटन किया जाता है। छिहत्तर नंबर में, छिहत्तर में सी बताया जा रहा है, छिहत्तर में सी बताया जा रहा है, छिहत्तर में सी बताया जा रहा है। अच्छा भाई चलो, छिहत्तर में जो सीनियर वार्डन होता है ये करता है रूम को जो डिस्ट्रीब्यूट करने का जो काम होता है वो सीनियर वार्डन का होता है। चलो सतहत्तर नंबर, छात्रावास सलाहकार समिति के कार्यों में शामिल है, कौन-कौन शामिल होता है इनके कार्यों में? जो समिति होती है उसमें कौन-कौन शामिल होता है? स्टाफ सदस्यों का पर्यवेक्षण, छात्रावास नियमों और विनियमों के संबंधित नीतिगत मामलों पर सलाह, सुरक्षा संबंधी मामलों पर सलाह या उपयुक्त सभी। चलो भाई सतहत्तर नंबर में जल्दी से आंसर दीजिए। और दोस्तों भाई एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिए, आप लोग यार सुनते नहीं हो।
जल्दी से भाई लाइक करो यार, सुनना ही नहीं होता है, मतलब आदमी सामने वाला अगर आपसे कोई रिक्वेस्ट करके आराम से कह रहा होता तो आप लोग यार सुनते नहीं हो। जैसे क्वेश्चन के आंसर सुन लेते हो वैसे ये वाली भी बात सुन लिया करो। मैं कह रहा हूं कि भाई 35 लाइक होने चाहिए थे, अभी तक 30 लाइक हो पाए, जल्दी से इसको 35 कराओ, जल्दी से भाई 35 कराओ, वरना 77 के आगे फिर मैं भी नहीं बढ़ूंगा। 77 क्वेश्चन के आगे अब हम लोग तभी बढ़ेंगे जब हमारे 35 लाइक हो जाएंगे। यहाँ पे आपका ऑल ऑफ the above बिल्कुल सही हो जाएगा। तो भाई एक बार सभी लोग मिलके जरा जल्दी से 32 लाइक हो चुके हैं, जैसे ही आपके 35 लाइक होंगे मैं 77 से आगे बढ़ जाऊंगा, 3 लाइक्स की कमी है। अरे यार महेंद्र प्रताप जी क्या ही करूं, आपको जब मैंने कल कहा था, मैंने कहा था कि ये लोग बना दें और इन लोगों ने जो है PDF ही नहीं बनाई यार, क्या ही किया जाए। चलो अभी खाना खा के मैं रिकॉर्ड करता हूँ, अभी के अभी रिकॉर्ड करूँगा, अपने आप PDF बना के अभी के अभी रिकॉर्ड करूंगा। भैया जब तक आप लोग नहीं सुनोगे, जब तक आप लोग 32 के आगे नहीं बढ़ रहे हो, 33 हुए हैं, 35 जैसे ही हो जाएंगे मैं तुरंत आगे बढ़ जाऊंगा। मैं भी अब जैसे आप लोग ढीठ बन जाते हो मैं भी ढीठ बन जाऊंगा। Nimrat Pannu good afternoon sir, बिल्कुल भैया निमरत जी गुड आफ्टरनून। बिल्कुल आप लोग नहीं आगे बढ़ेंगे मैं भी आगे नहीं बढ़ूंगा, टाइम ऐसे ही बढ़ता रहेगा। बिल्कुल आप लोग बिल्कुल भी मत आगे बढ़िए, मैं भी आगे नहीं बढ़ूंगा, क्योंकि आप लोग अगर मेरी बात को नहीं सुन सकते हैं तो फिर मैं भी आपकी बात को नहीं सुनूंगा। 33 से 32 हो गए फिर तो और अच्छा, चलो ठीक है, आप लोग अगर पीछे आ गए हो तो फिर मैं भी अब पीछे ही चला जाऊंगा, ठीक है, मैं भी फिर पीछे ही चला जाता हूं, क्या ही होगा फिर। चलो 78 नंबर, बिल्कुल नहीं सुनते हो यार, मतलब बिल्कुल हद है बदतमीजी की यार। चलो देखो यहाँ पे 78 नंबर देखो, छात्रावास में आपातकालीन स्थिति के दौरान वार्डन की पहली प्राथमिकता क्या होगी? छात्रों के अभिभावकों से संपर्क करना, छात्रावास परिसर को सुरक्षित रख खाली कराना, प्रशासन के तुरंत संपर्क करना, और लिखा हुआ है फिर घटना की जिम्मेदार लोगों के खिलाफ एफआईआर दर्ज कराना। अरे ये जो है आप खुद सोचो, ये सबसे लास्ट वाला ऑप्शन तो कितना बेकार है कि मतलब आप जो है घटना के लिए जो जिम्मेदार हैं उनकी एफआईआर कराओ। अरे यार जब तुमको पता चलेगा तभी तो एफआईआर कराओगे, पहले तो इमरजेंसी है, आपको वहां पे क्या करना पड़ेगा, तो आपको पहले यहाँ पे ये देखना पड़ेगा कि इमरजेंसी में आप क्या कर सकते हो। तो इमरजेंसी में जो आपका परिसर होता है सबसे पहले उसको खाली कराओगे। क्यों? क्योंकि अगर जब आप वो खाली करा लोगे तो बच्चों के जो चोट लगने का डर या कुछ भी तरीके की कोई भी अप्रिय घटना होना जो होगा वो बच सकता है। तो सबसे पहले आपको वो खाली कराना पड़ेगा। ठीक, 79 नंबर देखो, वार्डन को छात्रों के साथ छात्रावास की बैठक कितनी बार आयोजित की जानी चाहिए? वर्ष में एक बार, माह में एक बार, 6 माह में एक बार और कभी नहीं। चलो भाई 79 नंबर जल्दी से आंसर दो।
यार दोस्तों देखो फिर लाइक कर दिया करो। देखो अगर आप लोग अपनी जिद पे और बदतमीजी पे आ जाओगे फिर मैं भी यार फिर देखो फिर वही चीज़ हो जाएगी ना कि मैं भी फिर यहीं से चीज़ों को ख़त्म कर दूंगा, फिर मैं भी क्लास ख़त्म कर दूंगा, ठीक है। और जितनी मेहनत मैं अगर कर रहा हूँ यहाँ पे कि आपको क्लास प्रोवाइड होती रहे, हर चीज़ की मैं क्लास प्रोवाइड करने को सोच रहा हूँ, ठीक है, तो फिर अगर आप लोग अगर बदतमीजी करोगे तो फिर भैया मैं भी बदतमीजी पे आ जाऊंगा। मैं क्लास रिकॉर्ड, मैं लाइव रिकॉर्डेड सब बंद कर दूंगा, कुछ भी नहीं प्रोवाइड करूंगा। और ये नहीं है कि ऐसा नहीं कि आपको मेरे ही चैनल पे ये सारी चीज़ें मिल रही हैं तो मैं ऐसा कर रहा हूँ, यूट्यूब पे भरमार पड़ी है चैनल वीडियो की, लेकिन ये है कि फिर भाई आप लोग बदतमीजी करो तो फिर मेरी भी मजबूरी हो जाएगी कि फिर मैं भी बदतमीजी करूं। बिल्कुल सुनना नहीं चाहते हो यार, मैं इतनी देर से कह रहा हूं कि बस 33 लाइक हो चुके हैं, इसको आगे बढ़ा दो, आगे बढ़ा दो, लेकिन नहीं सुनना होता है यार आप लोगों को। बस रोज रोज वही चीज़ वही बतानी पड़ती है, हर बार रोज रोज आपको बताना है। लाइक करने का क्या आपको पैसा पड़ता है ये बताओ? क्या आपको, क्या मैं यहाँ पे कहता हूं कि आप लाइक वाली बटन पे क्लिक करते हैं तो आपके अकाउंट से क्या 10 रुपए, 50 रुपए, 100 रुपए या 200 रुपए या जो भी कुछ रुपए हैं कटते हैं क्या? नहीं कटते हैं ना। तो यार फिर इसमें इस चीज की कंजूसी किस बात की? आपके एक लाइक से आपके ऊपर कुछ भले ही ना फर्क पड़े, लेकिन दोस्त हमारे ऊपर फर्क इस चीज का पड़ता है कि हमको जो हमारे वीडियोस होते हैं उनमें एक जान आ जाती है, उनको देखने से लगता है कि हाँ यार चलो ठीक है ये ऐसा होगा, तो उस चीज के लिए मैं कहता हूं। लेकिन यार आप लोग वो चीज सुनते नहीं हो, आप लोग बात को ऐसे इग्नोर करते हो जैसे सामने वाला बिल्कुल पागल है। अरे आपके हिसाब से वो सही है मैडम, बात वो नहीं है आप जो कह रही हैं। खैर 79 नंबर में क्या हो जाएगा, यहाँ पे एक महीने में कम से कम आपको एक बार बैठक करनी चाहिए। क्यों? क्योंकि जब तक आप एक बार बैठक नहीं करेंगे आप बच्चों के साथ अपना जो ए, सामंजस्य होता है वो आप बैठाल नहीं पाएंगे, ठीक है। आप वो है स्टार्ट, जब सामंजस्य नहीं बैठेगा तो क्या होगा कि फिर आप वहां पे बच्चों के साथ जब भी कभी कम्युनिकेशन करना होगा आप वो तर, अच्छे तरीके से नहीं कर पाएंगे। तो इसलिए जरूरी होता है एक महीने में एक बार बैठक करना। चलो, हम हॉस्टल वार्डन को आवेदन क्यों लिखते हैं? हॉस्टल वार्डन को आवेदन क्यों लिखते हैं? अवकाश के लिए, घर जाने के लिए, समस्या, स्वास्थ्य समस्या के लिए, उपयुक्त तो सभी के लिए। चलो 80 नंबर में डी बताया जा रहा है, बिल्कुल भैया यहाँ पे डी सही हो जाएगा। और ये जो कुछ बच्चे होते हैं जिनकी वजह से ही ये क्लास लेट हो जाती है, और ऐसा नहीं है कि आप लोग लाइक नहीं कर सकते, और ये कुछ बदतमीज लोग होते हैं जो यहाँ पे बैठे होंगे और जिनको पता है कि उन्होंने लाइक नहीं किया, वो जानबूझ के नहीं करते हैं और वो करेंगे भी नहीं। जैसे ये एक बंदा जो है, ये कोई एक बंदा ऐसा है, ये ये कोई एक बंदा ऐसा है, ये क्या करता है, ये ऐसे करके जाता है और लाइक वाला जो जो हिसाब किताब होता है, ठीक है, ये इस पे जाके क्लिक करता है फिर हटा देता है, फिर क्लिक करता है फिर हटा देता है, फिर क्लिक करता है फिर हटा देता है। ये कुछ इस तरीके के महामूर्ख लोग होते हैं जो आते रहते हैं, खैर कुछ नहीं कर सकते इनका। चलो इक्यासी नंबर, एकलव्य मॉडल आवासीय विद्यालय EMRS यानी कि छात्रावास के नियम क्या क्या हैं। चलो भाई देखो, छात्रावास के कर्मचारी जिम्मेदार नहीं होंगे, छात्रावास के अंदर किसी भी प्रकार की सामूहिक गतिविधियां नहीं होंगी, विद्यार्थियों को रात में सभी इलेक्ट्रॉनिक उपकरण बंद कर देने चाहिए और उपयुक्त सभी। चलो भाई बताओ भाई इक्यासी नंबर में नियम क्या होते हैं? हाँ, इस मंचले को जो है आयुष ने एक बार सही जवाब दिया था और आयुष आज आया नहीं है तो इनको जवाब देना भी नहीं बनता है, आयुष ही इनको जवाब अच्छे तरीके से देता था। चलो बयासी नंबर देखो, छात्रावास में स्वच्छता का नियमित प्रबंधन कैसे किया जा सकता है? बताओ भाई, स्वच्छता का नियमित प्रबंधन कैसे किया जा सकता है? स्वच्छता कर्मियों के वेतन को बढ़ाकर, विद्यार्थियों को स्वच्छता का पाठ पढ़ाकर, छात्रावास में स्वच्छता का जागरूक अभियान चलाकर और छात्रावास अधीक्षक द्वारा नियमित निजी निरीक्षण व मूल्यांकन स्वच्छता करके। चलो बयासी नंबर में क्या हो जाएगा, कैसे किया जा सकता है भाई? बिल्कुल भैया यहां पे डी ऑप्शन आपको लेना पड़ेगा। तिरासी नंबर, भोजन व पेय पदार्थों जैसे उपभोग सामग्रियों के लिए किस विधि का उपयोग किया जाता है? फीफो विधि, पैरो विधि, लेपन विधि या इनमें से कोई भी नहीं। चलो भाई यहां पे आपका आंसर क्या हो जाएगा? अच्छा चलो तिरासी नंबर में आपका जो सही हो जाएगा वो हो जाएगा फीफोन विधि। फीफो विधि का मतलब होता है फर्स्ट इन फर्स्ट आउट। इसका मतलब ये होता है कि अगर आपके पास कोई पुराना स्टॉक मौजूद है तो आप सबसे पहले उस स्टॉक को खत्म करेंगे, उसके बाद ही आप बच्चों में नए स्टॉक को बांटेंगे। ठीक है, तो ये होता है फर्स्ट इन फर्स्ट आउट। ठीक है, फीफो। चलो आगे बढ़ेंगे। चौरासी नंबर, यहां पे क्या लिखा हुआ है चौरासी नंबर में, किसी छात्रावास के संपूर्ण प्रबंधन का उत्तरदायित्व किस सक्षम प्राधिकारी की होती है? चलो भाई चौरासी में जल्दी से आंसर बताओ कि किसी छात्रावास में संपूर्ण प्रबंधन का उत्तराधिकार किस सक्षम अधिकारी की होती है। चौरासी में किसका होता है? तो जो मुख्य वार्डन होता है, जो मुख्य वार्डन होता है ये उसका होता है। ठीक है, चलो आगे बढ़ेंगे। पचासी नंबर, वार्डन की नियुक्ति कितने समय के लिए की जाती है? जो वार्डन होता है उसकी नियुक्ति यानी कि कितने समय के लिए की जाती है? चलो पचासी नंबर में जल्दी से आंसर दीजिए। चलो बिल्कुल भैया दो साल का होता है और बाकी ये पुनर्नियुक्ति यानी कि रीज्वाइनिंग इसको फिर से पात्र होता है उसका, ये इसको करा दिया जाता है। चलो यहां पे लिखा हुआ छात्रावास में उपयोग की जाने वाली सभी उपभोग सामग्री और वस्तुओं की एक व्यापक सूची बनाए रखने के लिए कौन जिम्मेदार होता है? छात्रावास अधीक्षक, प्रधानाचार्य, शिक्षक या मैनेजर। चलो भाई अट्ठासी नंबर में जल, छियासी नंबर में जल्दी से आंसर दीजिए।
बिल्कुल भैया छियासी में एक हो जाएगा और ये हॉस्टल सुपरिटेंडेंट होता है। सत्तासी, एकलव्य मॉडल स्कूल में हाउस सिस्टम कितने स्त्री का होता है? तीन स्त्री, दो स्त्री, चार स्त्री, एक स्त्री। इतने दिनों में तो आपने उसके हॉस्टल्स के कई वीडियो देख डाले होंगे अब तक। सत्तासी नंबर में अब तक उसके हॉस्टल के वीडियो देख डाले होंगे। सत्तासी में भी बताया जा रहा नहीं, एक स्त्री होते हैं, वन लेवल के होते हैं, ठीक है। क्या होता है जो हाउस सिस्टम होता है वो नहीं, सॉरी हाँ दो स्त्री ही होता है, सॉरी मैं गलत कर रहा हूँ, दो स्त्री होता है, टू लेवल्स होते हैं, फर्स्ट फ्लोर और सेकंड फ्लोर के तौर पे ऐसे होता है, ऐसे होता है, ठीक है। चलो अट्ठासी नंबर देखो, निम्नलिखित अनुसूचित रखरखाव है, इनमें से क्या अनुसूचित रखरखाव होगा? Which of the following is this schedule maintenance. चलो भाई जल्दी से बताओ इनमें से क्या हो जाएगा। अट्ठासी नंबर में आपका आंसर सही क्या हो जाएगा? ट्रैक की सफाई, मशीन की ओवरलोडिंग, इमारत की सफाई और उपयुक्त सभी। हाँ उपयुक्त सभी हो जाएगा बिल्कुल भैया। चलो नवासी नंबर देखो यहाँ पे क्या हो जाएगा, लिखा हुआ है छात्रावास वार्डन को अपने परिसर में स्वच्छता के किन उपायों को प्रोत्साहित करना चाहिए। स्वच्छता के लिए रख रखाव कार्यक्रम रखें, छह माह में, हर छह माह में कम से कम एक बार स्प्रिंग क्लीनिंग करनी चाहिए। रसोई घर का दैनिक कीटाणुरोधन करना चाहिए, शौचालय और रसोई घर का। परिसर में गंदगी फैलाने और थूकने वालों पर कार्रवाई करें। चलो भाई जल्दी से यहाँ पे बताओ क्या क्वेश्चन था, स्वच्छता को अच्छा उपायों को, ठीक है। तो इनमें से कौन से विकल्प सही हो जाएंगे? बिल्कुल पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा, यानी कि चारों ऑप्शन आपके यहाँ पे सही हो जाएंगे, यानी कि ये चौथा ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। चलो आगे बढ़ेंगे, नब्बे नंबर देखेंगे क्या लिखा हुआ है। अगर दो छात्र आपस में मारपीट करते हैं तो आप क्या करेंगे? उनको डंडा दे दो, उनको क्या करो, उनको कह दो डंडा लो और डंडे से लड़ाई लड़ो, यही होना चाहिए ना। चलो खैर मजाक एक तरफ। क्या करना पड़ेगा? छात्रों को निलंबन करना पड़ेगा, यानी कि सस्पेंड करना पड़ेगा। क्या आप छात्रों की समस्याओं का समाधान करेंगे, क्लर्क से शिकायत करेंगे या उपयुक्त में से कोई नहीं? बिल्कुल ये नब्बे नंबर के बाद आपको हिंदी ही मिलेगी। चलो तो यहां पे आपको उनकी कंप्लेंट करनी पड़ेगी क्लर्क से, ठीक है। समाधान तो आप कर ही नहीं सकते हैं दोनों लड़ाइयों का। चलो तो दोस्तों भाई यार अब तो अब बदतमीजी पे ही उतारू हूं बिल्कुल तरीके से। इतनी देर से मैं कह रहा हूं, आप चौंतीस पैंतीस करवाए, उसके बाद में फिर आप तैंतीस करा दिए। अब भाई देखो, अब आप लोग बदतमीजी पे हो तो फिर यार भाई देखो ये गलत तरीका है, आप लोगों को यहाँ पे सुनना चाहिए। अगर मैं आपसे कोई चीज़ कह रहा हूँ तो आप लोगों को भी उस चीज़ को सुनना चाहिए। और जो लोग ये बाद में अपना आके ज्ञान देते आके है ना कि जिसको अच्छा लगेगा तो वो लाइक कर ही देगा, तो भाई उनके लिए मेरे पास एक ही चीज़ का कहना है कि कुछ मूर्ख ऐसे भी बैठे होते हैं, उनको आप वीडियो चाहे आप कितना भी अच्छा प्रोवाइड करा दीजिए, आप उनसे ये कह दीजिए कि आपको क्या चाहिए, वो कह देंगे कि ये चाहिए, आप उनको वो प्रोवाइड करा दीजिए, फिर भी वो लोग क्या करेंगे, उनको वो वीडियो नहीं पसंद आएगा, वो लाइक नहीं करेंगे, क्योंकि उनके उनके दिमाग में ये होता है कि यार मैंने अगर लाइक कर दिया तो इस बंदे को हो सकता है कि कुछ फ़ायदा हो जाए। तो वो चीज़ें जो होती है, कुछ इस तरीके के मूर्ख होते हैं, उनका कोई मतलब नहीं होता है। तो वो ज्ञान आप हमें ना दिया आके करें कि सर जी जिसको पसंद होगा वो लाइक he कर देगा। बहुत से बच्चे ऐसे यहाँ पे होते हैं जिनको पसंद तो आता है, लाइक करना भूल जाते हैं, ठीक है। तो ये ज्ञान कृपया अपने पास रखें, हमको ना दें, ठीक है। चलो अब यहाँ पे हम लोग हिंदी का देखेंगे, और हिंदी में यहाँ पे लिखा हुआ है कि अंजर पंजर ढीले करना, इसका अर्थ बताना पड़ेगा कि अंजर पंजर ढीले करने का अर्थ क्या हो जाएगा। पिंजरे की मरम्मत करना, पिंजरा खाली करना, बुरी तरह मारना और बुरी तरह सताना। चलो भाई इक्यानवे नंबर में जल्दी से बताओ। हाँ इक्यानवे का सी हो जाएगा, बिल्कुल इक्यानवे का सी हो जाएगा। अंजर पंजर ढीले करना, बुरी तरह मारना, ठीक है, समझ गए। चलो आगे बढ़ेंगे बयानवे नंबर की तरफ। तीन बेड़ियां मिलती हैं जहां, यह किस समास का उदाहरण होगा? तीन बेड़ियां मिलती हैं जहां, तत्पुरुष, बहुव्रीहि, कर्मधारय या द्विगु। हाँ बिल्कुल अट्ठानवे में, बयानवे में बी बताया जा रहा है। तो जब भी कभी तीन बेड़ियां मिलती हैं जहां अर्थात लग जाए, क्या लग जाए? अर्थात। और क्या लग जाएगा इसको, अर्थात के साथ क्या बन जाएगा? ये त्रिवेणी बन जाएगा। और जैसे ही आपको ये त्रिवेणी बनेगा तो बहुव्रीहि। जब भी आपको दो जो शब्द होंगे उनको मिलने पर एक तीसरे शब्द की तरफ इंगित करें तो वहां पे बहुव्रीहि समास होता है। चलो पावन का सही संधि विच्छेद बताना है, और ये पावन का सही संधि विच्छेद जो है आपसे कई बार पूछा जा चुका है, तो अब तक आपको रट गया होगा। साथ ही आप यहाँ पे ये भी बताएंगे कि पावन का जो संधि विच्छेद है, जो पावन है, पावन में संधि का नाम क्या आएगा। पावन में आप संधि का नाम भी भाई बताएंगे कि पावन में कौन सी संधि होगी, ठीक है। चलो तो यहाँ पे पावन में तो पावन बन कैसे जाएगा, तो पावन भाई बन जाता है बड़ा बड़े आ का मात्रा लगा हुआ है तो यहाँ पे डबल मात्राएं लग जाएंगी। क्या हो जाएगा? डबल मात्राएं लग जाएगी, पाव प्लस अन हो जाता है। और जैसे ही यहाँ पे आपका ये पावन मिला तो आपका इसका आंसर सही क्या बन जाएगा भाई? तो पावन तुरंत बनते ही आपका ये कौन सी संधि बन जाएगी? ये अयादि संधि बन जाएगी। कौन सी बन जाएगी? अयादि संधि बन जाएगी, ठीक है। क्या बन जाएगा? ये अयादि संधि बन जाएगा। और मैंने पवन जब आया था पवन, तो मैंने आपको बताया भी था कि इसको कैसे किया जा सकता है। चलो चौरानवे नंबर, किसी प्रतियोगिता में विजयी होने पर दिया जाता है, उपयुक्त शब्द का चयन करें। क्या दिया जाता है? पुरस्कार दिया जाता है, पारितोषिक दिया जाता है, उपहार दिया जाता है या प्रेमोपहार दिया जाता है। तो चौरानवे नंबर में भाई जल्दी से आंसर दीजिए।
चलो भाई यहाँ पे आपका क्या, क्या आंसर हो जाएगा? चलो जैसा कि मुझे पता है कि बहुत से बच्चे यहाँ पे किस ऑप्शन पे चले जाएंगे, तो वो लोग चले जाएंगे भाई पुरस्कार के रूप में, ठीक है। तो दोस्तों पुरस्कार तब मिलता है जब आप कोई कार्य करते हो। क्या करते हो? जब आप कोई कार्य करते हो या आप कोई सेवा देते हो तो उस सेवा के रूप में आपको क्या मिलता है? पुरस्कार मिलता है, ठीक है। लेकिन, लेकिन जब हम लोग कोई प्रतियोगिता में विजयी होते हैं तो उसके रूप में हमें को पारितोषिक मिलता है, ठीक है। और उपहार हम लोग अपने बराबर को, अपने से छोटे बच्चों को भेंट के रूप में जब देते हैं तो उसको उपहार कहते हैं। चलो इसमें से तुरंग का समानार्थी शब्द क्या हो जाएगा? किसका? तुरंग का समानार्थी शब्द बताना है, किसका? तुरंग का। चलो भाई तुरंग का समानार्थी शब्द हम लोग यहाँ पे और देखेंगे। हाँ चलो भाई तुरंत भाई तुरंग, तुरंग मतलब क्या होता है? तुरंग का मतलब होता है भाई घोड़ा। क्या होता है? घोड़ा। और इसके जो और भी शब्द हो जाते हैं तो वो आपको बहुत अच्छे से पता होंगे। खैर यहाँ पे बिजली, बिजली का दामिनी होता है, तड़ित होता है, सौदामिनी होता है, सरिता, नदी, तटनी, तरंगिणी, वाहिनी, इनमें से आप कोई भी ले सकते हैं। प्लस जो यहाँ पे आपको लिखा हुआ है, एक लिखा हुआ है लहर, लहर का तरंग होता है, लहरी होता है, कल्लोल भी हो जाता है, उर्मी हो जाता है, ठीक है, हिल्लोल भी हो सकता है। तो यहाँ पे आपको पचानवे में बी बिल्कुल सही हो जाएगा। चलो फिर इसके बाद में अब हम लोग आगे बढ़ेंगे। हाँ छियानवे नंबर देखेंगे और छियानवे में लिखा हुआ है नीचे दिए गए शब्द किस गुणवाचक विशेषण के प्रकार हैं? अच्छा, दानी, न्यायी और कृपालु, आकार बोधक, गंध बोधक, गुण बोधक और दोष बोधक। चलो हाँ जल्दी से छियानवे नंबर में आंसर देंगे। सर अभी क्वेश्चन एक साथ ना दिखाएं, नंबर वाइज दिखाइए। अरे यार कोशिश तो यही रहती है, लेकिन कभी कभार ऊपर ऊपर हो जाते हैं, क्या ही करें। चलो छियानवे नंबर में जल्दी से आंसर बताओ क्या ही हो जाएगा। हाँ ये क्या हो जाएंगे? ये गुण है, कोई अच्छा हो सकता है, दानी हो सकता है, न्यायी हो सकता है और कृपालु हो सकता है, ये उसके गुण हो सकते हैं। चलो सूर की भाववाचक संज्ञा बताना है कि सूर की भाववाचक संज्ञा क्या होगी। सत्तानवे नंबर, बिल्कुल भैया, सूर का जो संज्ञा, सूर की जो भाववाचक संज्ञा होगी वो क्या होगी। और दोस्तों आपके सामने आपकी स्क्रीन पे अभी तो ये प्रैक्टिस सेट चल रहा है, लेकिन हमारे ही चैनल पे आपको संधि का एक वीडियो डाल दिया गया है, संधि जरूर देख लीजिएगा जाके। आप लोग संधियों में बहुत कंफ्यूज हैं, संधि में गलतियां नहीं करेंगे, ठीक है। संधि का वीडियो आज डाल दिया है, उसमें से आपको बहुत सी संधि आपकी क्लियर हो जाएंगी और कल एक और वीडियो आपको मिल जाएगा संधि का, तो उससे और भी चीजें क्लियर हो जाएंगी। तो संधि आपका पूरा मैटर मैं खत्म कर दूंगा जिससे आपको कभी कोई गलती ना हो। चलो सूर्य का जो आपको यहाँ पे क्या बताना था, भाववाचक। अच्छा सूर्य का भाववाचक शौर्य हो जाता है। ये शूर्यता कौन कह रहा था? शूर्यता नहीं होगा, शौर्य होगा।
चलो, कच्छा का शुक्ल से वही सम, कृष्ण का शुक्ल से वही संबंध है जो कुसुम का किससे होगा? गुमसुदा, गुमसुम, पत्ती या वज्र। चलो अट्ठानवे नंबर में जल्दी से आंसर दोगे। चलो भाई जल्दी से बताओ, कृष्ण का विलोम लिखा हुआ है शुक्ल, तो कुसुम का विलोम क्या हो जाएगा? तो कुसुम का वज्र हो जाता है। बिल्कुल भैया बहुत बढ़िया। चलो, मीरा जोर से हंसी, इस वाक्य में किस क्रिया का समुचित उदाहरण है? अकर्मक, प्रेरणार्थक, द्विकर्मक या सकर्मक? हाँ अकर्मक, क्योंकि अकर्मक क्रियाएं वो होती हैं जिनका कार्य जो होता है वो सीधे कर्ता पर पड़ता है और उसके लिए कर्ता पर पड़ता है और उसके लिए कर्म की कोई आवश्यकता नहीं होती है। वहां पे आपको क्या बन जाता है? वहां पे आपको अकर्मक क्रिया बन जाता है। चलो सौ नंबर, शुद्ध वाक्य का चयन करना है। यहाँ पे आपको शुद्ध वाक्य का चयन करना है। क्या लिखा हुआ है? मध्यकालीन युग में कलाओं की बहुत उन्नति हुई है। साहब ने कहा है कि किसी को आदर ना अंदर ना जाने दिया जाए। इस समय मेहमान की आयु बीस, मोहन की आयु बीस है, वो चाहे भले ही ना आए पर तुम्हें आना होगा। सौ नंबर में जल्दी से बताओ यहाँ पे क्या गलत हो जाए, सॉरी सही होगा। सकून ऑफ लाइफ दोस्त स्वागत है, बिल्कुल भैया स्वागत है। और ये सकून ऑफ लाइफ जो है मेरे ही पड़ोस में, मेरे मित्र हैं, पड़ोस में रहते हैं और इनका खुद का एक ये चैनल है सकून ऑफ लाइफ, और ये हरदोई के बारे में एक्सप्लोर करते हैं, हरदोई के बारे में आपको बताते हैं। तो हरदोई के बारे में भाई जिसको भी नॉलेज चाहिए हो, या हरदोई के बारे में, हरदोई में क्या-क्या चीज़ें फेमस हैं, हरदोई में क्या-क्या चीज़ें देखने के लायक हैं, तो उसके लिए आप सकून ऑफ लाइफ को फॉलो कर सकते हो, देख सकते हो एक बार, ठीक है। चलो तो यहाँ पे सौ नंबर में क्या हो जाएगा? बिल्कुल भैया राधे राधे। तो सौ नंबर में बी बताया जा रहा है, बिल्कुल यहाँ पे सौ नंबर में दूसरा ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। चलो, अरे यार देखो यहाँ पे फिर से ये पचासी नंबर में कहाँ से आ गया भाई, फिर अट्ठासी आ गया है, ये क्या हो रहा है? अच्छा इसका मतलब यहाँ पे कुछ तो, कुछ तो हुआ है कंप्यूटर। अच्छा यानी कि पाँच छः, ठीक यहाँ से है। चलो एक सौ एक नंबर देखो, तो इसका मतलब है जो बीच की फालतू की चीज़ें थी उसको हटा दिया, हटाया जा सकता है। बिल्कुल भाई हटाया जा सकता है, वरना वो हमारे पीडीएफ में सेव हो जाएंगे और जिसका कोई आधार भी नहीं है। जैसे कहाँ से था, हाँ ये उनतीस नंबर से, उनतीस नंबर से हटाया जा सकता है।
ठीक, यहाँ से हमको रखना है। चलो, select the most appropriate meaning of the given idiom. क्या लिखा हुआ है? To make both end meets. Sir आप कहाँ से पढ़ा रहे हो? अपने एक रूम से। मैं अपने रूम से पढ़ा रहा हूँ, अपने घर के रूम से, जो मेरा घर में रूम बना हुआ है मेरा, तो मैं उसी रूम से अपने रूम में पढ़ा रहा हूँ, सोफे पे बैठा हुआ। चलो, तो आपको यहाँ पे क्या मिल जाएगा? गिवन ईडियम का जो मीनिंग है वो बताना है 101 में। तो इसका मीनिंग क्या होता है? जहाँ पे दो एंड मिल रहे होते हैं तो इसको क्या कहते हैं? मुश्किल से जीवन यापन करना। क्या होता है? To make both ends meet. तो इसका मतलब क्या हो जाता है? तो क्या हो जाएगा? To have just enough money to live. यहाँ पे पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। चलो, in the following question out of the four given alternative select the alternatives which best express the meaning of the given idiom. No ifs and buts. अच्छा, नो इफ्स एंड बट्स, तो इसका मतलब होता है बिना संदेह के, बिना संदेह के। क्या हो जाता है? नो इफ एंड बट्स, इसका मतलब होता है बिना, बिना संदेह के। क्या हो जाएगा? बिना संदेह के। तो क्या हो जाएगा इसका? नो डाउट हो जाएगा। चलो क्वेश्चन नंबर 103 देखो क्या हो जाएगा। Select the option that can be used as one word substitute given word, यानी कि वन वर्ड बताना है। तो वन वर्ड क्या हो जाएगा? लिखा हुआ है one who studies the occult meanings of the number and their supposed influence on human life. चलो भाई जल्दी से बताइए 103 नंबर का क्या आंसर हो जाएगा। इसको क्या कहते हैं? इसको कहते हैं न्यूमरोलॉजिस्ट, यानी कि अंक विशेषज्ञ। क्या कहते हैं? न्यूमरोलॉजिस्ट, अंक विशेषज्ञ। बहुत बढ़िया भाई। चलो रॉन्गली स्पेल्ड देख रहे हो, आपके सामने रॉन्गली स्पेल्ड आ गया, इसीलिए मैंने आज आपको एक वीडियो प्रोवाइड किया था, बट आप लोगों ने अभी तक उसको बहुत ज्यादा लोगों ने नहीं देखा है। अच्छा, आप स्टेट पूछ रही थी तो यूपी से हूं मैं, मैं यूपी से हूं। यूपी में एक हरदोई जिला पड़ता है, मैं वहां से हूं। अरे भाई आयुष, बिल्कुल भैया प्रणाम। अरे अभी आपको ही याद किया जा रहा था, आयुष और मैं, आप दोनों, आप दोनों लोग जो है आपको ही याद कर रहे थे। चलो तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, रॉन्गली स्पेल्ड बतानी है जो गलत होगी। मोल स्टेशन लिखा हुआ, कॉम्बिनेशन लिखा हुआ है, नेविगेशन लिखा हुआ है, कंडोनेशन लिखा हुआ है। चलो तो यहाँ पे आपको 104 नंबर में बताना पड़ेगा कि क्या हो जाएगा, कौन सा गलत है। तो यहाँ पे 4 नंबर में जो आपको नेविगेशन लिखा हुआ है तो N A V I G A T I O N होता है, यहाँ पे G E T I O N लिखा हुआ है, तो आपको यही गलती हो जाएगा। हाँ नेविगेशन होता है बिल्कुल, ए होता है वहाँ पे, ई नहीं होता है। चलो फिर यहाँ पे एंटोनियम्स बताना है। बॉइस्ट्रस लिखा हुआ है, बॉइस्ट्रस का मतलब क्या हो जाता है? तो बॉइस्ट्रस जो होता है इसका मतलब होता है जो कि आयुष है, जो कि आयुष है भी। क्या हो जाएगा बॉइस्ट्रस का मतलब क्या हो जाता है?
आयुष के अंदर ये वाला गुण है, ये वाला गुण जो है आयुष के अंदर है। इसका मतलब होता है उपद्रवी, ठीक है, इसका मतलब होता है उपद्रवी या शैतानी या कलकहारी, कलहहारी, मतलब जो लड़ाई झगड़ा कर सकता है, शैतानी कर सकता है, ये इस तरीके से। तो उसका मतलब भाई क्या हो जाएगा, कोई उपद्रवी होगा तो उसका अपोजिट क्या हो जाएगा, तो उसका अपोजिट हो जाएगा भैया शांत, पीसफुल वाला आदमी होगा। फिर देखो यहाँ पे सिनोनियम बताना है, सिनोनियम किसका बताना है, सिनोनियम भाई बताना है लिविड का। लिविड का मतलब क्या होता है, लिविड का मतलब होता है, अच्छा आप उत्तराखंड से हैं, कोई नहीं, मैं जनवरी में जो है उत्तराखंड जाने वाला हूँ, जनवरी में मैं हिमाचल प्रदेश जा रहा हूँ, आपकी मैडम जी यानी कि मेरी वाइफ जी को लेके घूमने जा रहा हूँ जनवरी में 4-5 दिनों के लिए हिमाचल प्रदेश। इसलिए मैंने एक दिन पूछा भी था कि यहाँ पे हिमाचल प्रदेश से कौन है। चलो बिल्कुल भैया, राम राम सर जी, बिल्कुल लाभ्या आर्ट एंड क्राफ्ट, राम राम। चलो तो लिविड का मतलब होता है उग्र या जो क्रोधी होता है, तो इसका मतलब फ्यूरियस, फ्यूरियस का भी मतलब क्या होता है, उग्र होता है। चलो 7 number, change the passive voice, इसको हमको पैसिव में, पैसिव वॉइस में बदलना है। तो I rarely watch action movies, I rarely watch action movies, तो यहाँ पे इसको जो चेंज करना पड़ेगा तो क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा, एक्शन मूवीज आज are rarely watched by me, क्या हो जाएगा, एक्शन मूवीज आज are rarely watched by me, तो यहाँ पे आपका सेकंड ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। चलो 8 नंबर देखो यहाँ पे क्या हो जाएगा। 8 नंबर में क्या लिखा हुआ है, if I join a software company I am getting a good deal of experience. इस सेंटेंस को हमको ग्रामेटिकल एरर है, इस एरर को हमको फाइंड करना है और उसका आंसर देना है। उत्तराखंड में निम्रता पन्नू आप हैं कहाँ से, बेसिकली ये भी तो पता होना चाहिए, क्योंकि मैं तो जा रहा हूं हिमाचल प्रदेश। चलो तो 108 में आपकी एरर कहाँ पे हो जाएगा, 108 नंबर में। चलो 8 में सी बताया जा रहा है, I am getting की जगह पे, यहां पे I am getting की जगह पे क्या होना चाहिए था, I will, I will get, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये एफ इफ क्लॉज में स्टार्ट हुआ था, तो इसलिए आपका जो इफ क्लॉज में स्टार्ट होते हैं तो वो उसमें जो इफ वाली कंडीशन होती है वो प्रेजेंट इंडेफिनिट में होती है। अगर वो प्रेजेंट इंडेफिनिट में है तो जो आपका आगे का क्लॉज होगा वो फ्यूचर इंडेफिनिट में बनेगा। तो यहाँ पे आपका 8 नंबर में तीसरा ऑप्शन गलत हो जाएगा। खैर 9 नंबर देखो, in the following question the sentence given with blank filled the, चलो ठीक है, फिल इन द ब्लैंक्स है, आगे देखेंगे।
चलो क्या लिखा हुआ है, Karishma has not been able to recall where did she lived, does she lived, lived here या she lived. चलो भाई जल्दी से आंसर देंगे। हाँ, because if conditional sentence, बिल्कुल भैया। चलो तो यहाँ पे 109 नंबर में क्या सही हो जाएगा आपका? <coughs> सॉरी, चलो क्योंकि यहाँ पे वेयर लिखा हुआ है और ये कंजक्शन को दर्शाएगा। वेयर जो है कंजक्शन यानी कि adverb of place of adverb हो जाएगा, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे सिंपल पास्ट का प्रयोग होगा और सिंपल पास्ट का जैसे ही प्रयोग होगा तो सी लिव्ड हो जाएगा। क्या हो जाएगा? सी लिव्ड हो जाएगा, बिल्कुल। चलो 10 नंबर देखो, select the most appropriate option to fill in the blanks. He must not take the future for granted, rather she would, she should enjoy the joy of our, uh, humdrum lives. चलो 110 में बताओ, उधम सिंह नगर ये कहाँ पे पड़ेगा, किस मतलब किसके पास? ये हरिद्वार के पास है, शिमला के पास है, कहाँ पे, मतलब किस जगह पे? निधि वर्मा, राधे राधे सर, बिल्कुल भैया निधि जी राधे राधे, और स्वागत है निधि जी। अगर आप चैनल पर फर्स्ट टाइम आई हो, नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलो तो यहाँ पे आपका क्या आंसर बन जाएगा, तो 110 में डी बताया जा रहा है। चलो देखो यहाँ पे जो लिखा हुआ है कि जो भाव निकलता है, पहले तो हमें भाव पता करना पड़ेगा, उसके हिसाब से यहाँ पे प्रतिदिन निकलेगा कि ऑफ the humdrum lips, ठीक है। अगर यहाँ पे ये जो every day is an adjective हो जाएगा, एडजेक्टिव हो जाएगा, every day is an adjective which is used to describe something that seen of used every day, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्या लेना पड़ेगा, जो 110 होगा वो वहाँ पे आपको एवरी डे लेना पड़ेगा। अरे आप उन्नाव से हो तब तो बहुत नज़दीक हो, उन्नाव तो हरदोई के बहुत नज़दीक है। चलो 111 नंबर देखो, पुरस्कृत पुस्तक हवा में हस्ताक्षर किस साहित्य की रचना है? पुरस्कृत पुस्तक हवा में हस्ताक्षर, पुस्तक का नाम क्या है? हवा में हस्ताक्षर किस साहित्यकार की रचना है? डॉक्टर कैलाश वाजपेयी, डॉक्टर रघुवंश, मृदुल, मृदुला गर्ग या निर्मला वर्मा। चलो भाई 111 नंबर का जल्दी से आंसर दीजिए, क्या हो जाएगा? चलो ये कैलाश वाजपेयी की है और इनको 2009 में जो है, 2009 में इनको जो है साहित्य अकादमी का पुरस्कार भी दिया जा चुका है। चलो सत्यार्थ प्रकाश ग्रंथ की भाषा है, सत्यार्थ प्रकाश जो है वो किस ग्रंथ की भाषा है? संस्कृत में है, हिंदी में है, गुजराती या मराठी? चलो भाई 12 नंबर में जल्दी से बताओ सत्यार्थ प्रकाश की भाषा क्या है। चलो 112 नंबर में हिंदी, बिल्कुल भैया 112 नंबर में हिंदी सही हो जाएगा। तेरह नंबर, तेरह नंबर में लिखा हो बताते हैं कि यहाँ शब्दों के चमत्कार हैं तथा बताते हैं यहाँ अर्थ के अद्भुत सौंदर्य हैं। क्या बताते हैं? दोनों की खाली जगह में क्या भरा जाएगा? चलो भाई दोनों की खाली जगह में 113 नंबर में क्या भरा जाएगा?
तेरह का सी, बिल्कुल। शब्दालंकार बताते हैं कि यहाँ शब्दों में चमत्कार है तथा अर्थालंकार बताते हैं कि अर्थ, इसके अर्थ में जो है अद्भुत सौंदर्य है। बिल्कुल सही बात है। इसीलिए मैंने कहा था कि मैं आपको रस, छंद, अलंकार, संधियां, समास और चौपाई, सोरठा और इनके बारे में भी आपको जानकारी दे दूंगा। आज आज मैंने जो आपको हिंदी की वीडियो, जो इंग्लिश की वीडियो सुबह दी थी वो कल नहीं दूंगा, क्योंकि उसका रीजन है क्योंकि आप लोग उसको देखना नहीं चाहते हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है, वो चीज़ आप लोग अपने आप भी कवर कर लेंगे। लेकिन ये वाला पोर्शन मैं आपको कंप्लीट करा दूंगा, सुबह भी क्लास मिलेगी, दोपहर में भी। चलो, मंगल भवन अमंगल हरि द्रभौ सुदशरथ अजिर बिहारी, ये क्या है? तो भैया ये चौपाई हो जाएगी। किसकी चौपाई है? ये रामायण की चौपाई है। ठीक है, किसकी चौपाई हो जाएगी? ये रामायण की चौपाई हो जाएगी। और चौपाई में क्या होता है, प्रत्येक चरण में कितनी कितनी मात्राएं होती हैं? तो भैया उसके प्रत्येक चरण में सोलह सोलह मात्राएं होती हैं। चलो, निम्नलिखित में से कौन भरत मुनि के रस सूत्र का एक उत्तरकार नहीं है? भट्ट, लोलट, क्षेमेंद्र, शंकुक और अभिनव गुप्त। पंद्रह नंबर में जल्दी से आंसर दीजिए और मैं पानी को खत्म करता हूं, बहुत तेज से प्यास लग रही है, मुंह सूख गया है बिल्कुल। चलो, तो पंद्रह नंबर में जो क्षेमेंद्र लिखे हुए हैं ये इनके उत्तरकार नहीं थे। चलो, विपत जाल बराबर क्या लिखा हुआ है? विप प्लस जाल, विपज जाल लिखा हुआ है। ठीक है, विपज जाल में कौन सी संधि होगी? स्वर संधि, व्यंजन संधि, वृद्धि संधि या गुण संधि? तो सोलह नंबर में बी बताया जा रहा है, और भी लोग आंसर देंगे जल्दी से। चलो भाई, बिल्कुल व्यंजन संधि हो जाएगा। और व्यंजन संधि में क्या होता है, ये ता का नियम है, और ता में क्या हो जाता है, जो हमारा आधा ता होता है उसको आधा जा में बदल देते हैं। मैंने एक इसके शॉर्ट ट्रिक बताई हुई थी कि तीन पांच ना कर, छत पर जा और नमस्कार ना कर, सॉरी छत पर जा और नमस्कार कर। तो तीन पांच यानी कि पहले वर्ण का तीसरे में परिवर्तन, फिर पहले वर्ण का पांचवें में परिवर्तन। ठीक है, तीन पांच ना कर, ठीक है, तो ना संबंधी नियम, और कर छत पर जा तो छा संबंधी नियम और ता संबंधी नियम, छत पर जा और नमस्कार कर। तो फिर ऐसे आगे करके मैंने एक पूरी आपको बताई थी, अभी मुझे एग्जैक्टली नहीं याद है, हम्म तो वो देख लेना। ठीक है, मेरी इसकी संधि का वीडियो मैंने डाल रखा है, आप लोग आराम से देख सकते हैं। चलो, भला मानस में कौन सा समास हो जाएगा? भला मानस में कौन सा समास हो जाएगा? 117 नंबर में जल्दी से, कर्मधारय, तत्पुरुष, अव्ययी भाव या बहुव्रीहि समास। अनी सेंटर कहाँ गया है आपका EMRS का? अभी सेंटर आए ही नहीं। अच्छा सेंटर, अच्छा वो तरीके से, हाँ, तो वैसे सिर्फ सिटी दिखाई गई है, अभी किसी का भी एडमिट कार्ड नहीं आया है। चलो 117 नंबर में जल्दी से बताओ भाई, भला मानस में कौन सा हो जाएगा?
ठीक है, यहाँ पे कर्मधारय हो जाएगा क्योंकि इसमें जो उत्तर पद प्रधान हो जाता है, लेकिन दोनों शब्दों जो पूर्व पद और उत्तर पद होता है उन दोनों के बीच में आपको विशेषण विशेष देखने को मिल सकता है या उपमेय और उपमान की प्रधानता होती है। चलो यहाँ पे 18 नंबर देखो, ओठों की आकृति के आधार पर निम्न में से कौन से आवृत्ति आवृतमुखी स्वर हैं? चलो ओठों की आकृति के आधार पर निम्नलिखित में से कौन आवृतमुखी स्वर है? ई, उ, ओ या उ? चलो 18 नंबर में बताओ। चलो आवृतमुखी बताना है, आवृतमुखी में ई हो जाएगा। आवृतमुखी का मतलब होता है कि जिन वर्णों को बोलते समय हमारे मुंह के जो ओठ होते हैं, ओठ का जो आकार होता है वो गोलाकार ना हो, ठीक है। फिर दूसरा होता है वृत्तमुखी, तो जिन स्वरों के उच्चारण में जो है ओठ जो है गोलाकार हो जाते हैं उनको वृत्तमुखी कहते हैं। चलो 19 नंबर देखो क्या लिखा हुआ है। 19 नंबर में लिखा हुआ है कि निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सा वचन का जोड़ा सही नहीं है? सोना सोना, धेनु धेनुए, छात्र छात्रगण, आटा आटे। चलो बताओ 19 नंबर में क्या सही नहीं है? चलो भाई जल्दी से बताइए यहाँ पे। चलो तो 19 नंबर में चौथा बिल्कुल सही हो जाएगा क्योंकि ये द्रव्यवाचक संज्ञा है और जो द्रव्यवाचक संज्ञाएं होती हैं वो हमेशा सिंगुलर पर्सन में रहती हैं, यानी कि एक वचन में रहती हैं, उनमें कभी भी कोई परिवर्तन नहीं किया जा सकता है, तो इसलिए आटा का आटा ही रहता है। चलो 20 नंबर, बाह का सामान्य बहुवचन होगा। बाह जो होगी उसका सामान्य बहुवचन क्या हो जाएगा? बाहों, भुजा, बाजुओं, बाह या बाहें। चलो 120 नंबर में जल्दी से आंसर देंगे और सभी लोग भाई वीडियो को छोड़ने से पहले एक बार लाइक जरूर चेक करके जाएंगे कि भाई आपने लाइक किया है या नहीं किया है, क्योंकि 44 लाइक हो चुके हैं, तुरंत 45 लाइक हमारे हो जाएंगे। चलो बाह जो होता है, आपकी एक बाह है, एक हाथ है तो उसको बाह कहा जाता है, दो हाथ हो जाते हैं तो उसको बाहें कहा जाता है। क्या कहा जाता है? बाहें कहा जाता है, ठीक है। चलो तो आज हमारा जो 5 नंबर का प्रैक्टिस सेट था वो यहीं पे समाप्त होता है। और भाई अगर आप लोगों में से जिनको भी ये सेशन अच्छा लगा हो, तो जो लोग नए जुड़े थे, जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सभी लोग भाई चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। उसके अलावा आप लोग वीडियो देखने के बाद में वीडियो को शेयर भाई जरूर कर दीजिएगा। चलो दोस्तों फिर हम लोग अभी रात में 8 बजे फिर से मिलेंगे कंप्यूटर की। आज प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की सेकंड क्लास है जो कि आज अंतिम क्लास होगी। उसके बाद हम लोग आपका क्या चालू कर देंगे भाई, हाँ एमएस ऑफिस चालू कर देंगे। और एमएस ऑफिस हमको बहुत जल्दी ही खत्म भी कराना है, तो एमएस ऑफिस और प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के लिए हमको बहुत जरूरी है। तो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के लिए आज शाम को 8 बजे सभी लोग जरूर ज्वाइन होइएगा। चलिए दोस्तों आज की क्लास यहीं पे समाप्त करेंगे, मिलेंगे हम लोग रात को 8 बजे। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार और जय हिंद।